Good morning everyone. A very good morning to all of you bachos. So we are live, we are back in the Brahmastra batch for GATE 2023 short and medium transmission line. तो देखो यार, कल हम लोगों ने कवर कर लिया था transmission line पैरामीटर्स। कल हमने देख लिया था कैसे हम इंडक्टेंस डिराइव करते हैं, कैसे हम कैपेसिटेंस डिराइव करते हैं, कैसे हम लोग रेजिस्टेंस निकालते हैं। मैंने आपको बताया था बंडल्ड कंडक्टर में अप्रोक्सीमेशन क्या होता है, डबल सर्किट लाइन क्या होता है, ये सारे बेसिक्स, सारे के सारे बेसिक हम लोगों ने कल के लेक्चर में कवर कर लिए थे। अब आज हम बात करेंगे यार ट्रांसमिशन लाइन परफॉर्मेंस की, यानी आज हम बात करेंगे ट्रांसमिशन लाइन से सर्किट से रिलेटेड, ठीक है। तो सर्किट के बारे में बात की जाएगी, यानी ट्रांसमिशन लाइन को जब हम एक power system में जोड़ते हैं तो कैसे इसके इक्विवेलेंट सर्किट की मदद से इसका एनालिसिस किया जाता है। उसमें मैं आज आपके मेनली दो मॉडल कवर करूंगा, short and medium, and if time permit थोड़ा सा मैं आपको लॉन्ग लाइन के बारे में भी बताने वाला हूं, ठीक है। अब देखो भाई, इससे पहले हम आगे बढ़े, मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी आपके लिए लेके आए एक ऑफर जिसमें आप 30% तक सेव कर सकते हो। तो यहां पे हमने क्या किया है बेटा, यहां पे हमने आपके लिए प्राइजेस कम कर दिए हैं। देखो 12 मंथ्स का प्राइस था 40,000, now it is 30,000। 18 months का 50,000 था, इट इज 39,000। 24 मंथ्स का 60,000 था, इट इज 46,000, ठीक है। और अगर इस पे आप कोड लगाते हो अंकित ESE, तो बेटा ये और कम हो जाएगा आपका। अगर आप अंकित ESE कोड लगाते हो तो 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको पड़ेगा 27,485, 18 मंथ्स का 35 और 24 मंथ्स का 42,000। आइकॉनिक लेते हो जिसके अंदर आपको बुक्स भी मिलेंगी, साथ साथ आपको पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी, तो 12 मंथ्स का 40 पड़ेगा 53 की जगह, 64 की जगह 47 और 74 की जगह 55। तो आप लोग के पास काफी ज्यादा सेविंग का एक अच्छा मौका है। और ये देखो जो आईआरएमएस वाला चल रहा है बेटा, आईआरएमएस के अंदर जो आप 39% तक सेविंग कर सकते हो, ये ऑफर ना आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को एक्सपायर हो रहा है, यानी वेंसडे को। तो अगर कोई भी बच्चा आईआरएमएस और सिविल सर्विस की तैयारी करना चाहता है तो फटाफट से अंकित ESE कोड लगा के ज्वाइन कर ले। इसमें यूपीएससी में आपका जीएस हो जाएगा और मेंस वाला पार्ट आपका gate के साथ करा देंगे। और देखो इस बार जो आपका ऑल इंडिया मॉक टेस्ट होने वाला है संडे को बेटा, तो इसमें हम लोगों ने ना scholarships भी अनाउंस कर दी हैं। 1 करोड़ से ज्यादा की स्कॉलरशिप है, तीन हजार से, अ, 3000 के अंदर अंदर अगर रैंक लाओगे आपको टॉप 60 रैंकर्स को 100% स्कॉलरशिप मिलने वाली है। तो 1 टू 10 100%, 11 टू 60 75%, 61 to 250%, 201 to 525%। इसमें सर हमारा क्या फायदा होगा? देखो जो भी बच्चे अच्छे हैं ना, तैयारी कर रहे हैं, अच्छी तैयारी कर रहे हैं, पढ़ने में अच्छे हैं, उनको अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा लास्ट टू मंथ्स के लिए, जहां पे आप हमारे साथ रिवीजन कर सकते हो, जहां पे आप पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज दे सकते हो। तो इससे क्या है, आप अपनी तैयारी को ना एकदम नेक्स्ट लेवल लेके जा सकते हो। तो इस बार का AIMT मिस मत करना, कल होने वाला है, सभी लोग को इसमें बैठना है और मचाना है। चलो तो शुरू करते हैं यार आज का डिस्कशन। अब देखो जब हम एक transmission line कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं, then we talk about its performance indices. ये क्या होता है बेटा? ये एक ऐसे पैरामीटर होते हैं जिनकी मदद से हम जज कर पाते हैं कि हमारी transmission line कितनी बेहतर है, हमारी transmission line कैसा काम कर रही है, whether or not it is meeting our requirement. देखो transmission line आपने क्यों लगाई थी? आपने करंट कैरी करने के लिए लगाई थी, आपने पावर कैरी करने के लिए लगाई थी। उसमें आपने बोला था फीडर में मेरा ऑब्जेक्टिव है लॉसेस को मिनिमाइज करना, डिस्ट्रीब्यूटर में मेरा ऑब्जेक्टिव है वोल्टेज ड्रॉप को मिनिमाइज करना। तो क्या ये चीजें मीट हो पा रही हैं? क्या चीजें सारी वैसी ही चल रही हैं जैसी आपने सोची थी? उसके लिए दो पैरामीटर्स पे बात करते हैं। सबसे पहला होता है एफिशिएंसी। अब एफिशिएंसी दो तरह की होती है, एक होती है पावर एफिशिएंसी, एक होती है एनर्जी एफिशिएंसी। पावर एफिशिएंसी का मतलब होता है power output upon power input. Power output कहां देखी जाती है? It is taken at the receiving end of the line. Receiving end पे जो पावर आती है that is the power output, और सेंडिंग एंड पे लाइन के जो पावर आती है that is the power input. Energy efficiency बेटा मैंने आपको ट्रांसफार्मर में बताई थी, जिसको ऑल डे एफिशिएंसी बोलते हैं, तो उसकी बात हम लोग transmission line में नहीं करते हैं, that is generally taken in a distribution transformer. तो यहां पे बेटा हमें एफिशिएंसी क्या बताएगा? एफिशिएंसी हमको यह बताने वाला है कि सेंडिंग एंड से चलने वाली जो पावर है उसका कितना हिस्सा लोड तक पहुंच रहा है, यानी सोर्स की दी हुई पावर का कितना फ्रैक्शन लोड तक पहुंचता है। तो देखो अब transmission line में लॉसेस किन कारणों से आते हैं। सबसे पहला लॉस होता है बेटा ओमिक लॉस। यहां इसको कॉपर लॉस मत बोलना क्योंकि ये transmission line कॉपर से बनी नहीं है। ये आई स्क्वायर आर हो सकता है और थ्री फेज के अंदर थ्री आई स्क्वायर आर। दूसरा होता है मेरे बच्चों कोरोना लॉस। मैंने बताया ना आपको कोरोना में क्या होता है, कंडक्टर के आजू बाजू की एयर आयोनाइज हो जाती है, यानी आजू बाजू की एयर जो आयोनाइज हो जाती है बेटा, वो एयर भी आपका रिएक्टिव, सॉरी एयर भी करंट कैरी करने लगती है, उसके अंदर जो लॉसेज आते हैं दैट इज कोरोना लॉस। ठीक है, तीसरा होता है बेटा लीकेज करंट लॉस।
लीकेज करंट लॉस। ये वो करंट है जो मैंने आपको दिखाया था ना, टावर से फ्लो कर जाता है, टावर से ग्राउंड में फ्लो कर जाता है, और इसको हम लोग कंडक्टेंस की तरह शो करते हैं। <clears throat> तो ये जो लॉस होता है that is represented as V square G. V square G का क्या फंडा है बेटा, ये जो कंडक्टेंस होती है शंट पे दिखती है, शंट पे, तो वी स्क्वायर बाय आर लिखते हैं। तो वी स्क्वायर बाय आर को आप लिख सकते हो वी स्क्वायर इंटू जी, ठीक है, वी स्क्वायर इंटू जी। अब यहां पे बेटा ये जो दो लॉसेज होते हैं, ये जो दो लॉसेज होते हैं दे आर यूजुअली इग्नोर्ड। तो ये जो आपका पहला लॉस है ना, ohmic loss, this is most dominant, ये सबसे ज्यादा डोमिनेंट होता है, इसी के बारे में सबसे ज्यादा बात की जाती है, ठीक है। तो अब जब आप एफिशिएंसी की बात करोगे मेरे बच्चों, तो आप कहोगे रिसीविंग एंड की power divided by receiving end की पावर प्लस लॉस, ये होता है। तो सेंडिंग एंड से कितनी पावर चली होगी, that is receiving end power plus loss. तो पहली चीज होती है एफिशिएंसी, क्योंकि देखो मैं जब भी पावर को ट्रांसमिट कर रहा हूं, जब भी मैं पावर को ट्रांसमिट कर रहा हूं तो what I will want is, I will want कि पावर जो सेंडिंग एंड से चली है उसका मैक्सिमम कैपेस-, मैक्सिमम हिस्सा आपका लोड तक पहुंचे, यानी एफिशिएंसी मस्ट बी मैक्सिमम, ठीक है। अब जमशेद जी पूछ रहे हैं sir what is the difference between efficiency and performance. बेटा देखो एफिशिएंसी एक इंडिकेटर है परफॉर्मेंस का, जैसे तुम्हारे मार्क्स और तुम्हारी परफॉर्मेंस में क्या फर्क, परफॉर्मेंस तो एक बहुत जनरल टर्म हो गई, परफॉर्मेंस जज करने के कई सारे तरीके हो सकते हैं ना, तुम्हारे सब्जेक्ट वाइज मार्क्स देख सकता हूं, तुम्हारे टोटल मार्क्स मैं देख सकता हूं, तुम्हारा स्पोर्ट्स का परफॉर्मेंस मैं देख सकता हूं, तुम्हारा एक्स्ट्रा करिकुलर परफॉर्मेंस मैं देख सकता हूं। तो performance can be judged in multiple ways. तो transmission line का जो परफॉर्मेंस है वो दो पैरामीटर्स पे जज किया जाता है, जिसमें से पहला पैरामीटर है एफिशिएंसी। दूसरा होता है भाई रेगुलेशन। रेगुलेशन का मतलब क्या होता है, जब सिस्टम पे लोड बदले तो उस समय पे सिस्टम के आउटपुट में कितना चेंज देखने मिलता है, सिस्टम के आउटपुट में कितना फ्लक्चुएशन आता है, दैट इज द रेगुलेशन, ठीक है, दैट इज द रेगुलेशन। तो हम ये चाहते हैं कि सिस्टम के आउटपुट पे अफेक्ट नहीं आना चाहिए लोड बदलने का। जैसे मान लो एक बाइक हम लोग चला रहे हैं, बाइक पे एक लोग बैठे, दो लोग बैठे या तीन लोग बैठे, बाइक उतना ही स्मूथली चलना चाहिए, बाइक उतनी ही स्पीड से रन होना चाहिए। That is what we want in a system, कि सिस्टम की परफॉर्मेंस उसके लोड से इंपैक्ट ना हो। अब देखो रेगुलेशन दो तरह की होती है। जिन सिस्टम्स का आउटपुट इलेक्ट्रिकल होता है वहां बात होती है वोल्टेज रेगुलेशन की, यानी कि उस सिस्टम पे लोड बदलने से उसका आउटपुट वोल्टेज कितना फ्लक्चुएट हो सकता है।
ठीक है, दूसरा होता है आपका स्पीड रेगुलेशन। स्पीड रेगुलेशन का क्या मतलब होता है? एक जिस सिस्टम का आउटपुट मैकेनिकल है, जैसे कि एक मोटर है, उस मोटर पे लोड बदलने से कितना उसका स्पीड में चेंज आ सकता है, that is your speed regulation. तो जिन सिस्टम्स का आउटपुट है वोल्टेज, वोल्टेज रेगुलेशन है। जिन सिस्टम्स का आउटपुट है मैकेनिकल, उनमें होता है speed regulation. But voltage is increase in case of Ferranti effect. अभी मैं फेरेंटी इफेक्ट की बात ही नहीं कर रहा, अभी आप लोग क्या समझेंगे, सिर्फ जितनी बातें मैं कर रहा हूं बेटा उस पर डिस्कस कीजिए। अभिषेक जी कह रहे हैं सर इसका नोट्स अपलोड नहीं हुआ। अभिषेक भाई कुछ भांग चढ़ खा के आए हो क्या सुबह सुबह? जो अभी चीज पढ़ा रहा हूं इसका नोट्स लेक्चर के बाद ही आएगा, पहले कैसे आ जाएगा? ठीक है। और मेरे भाई आप लोग चैट में डिस्कस करना बंद करो और लेक्चर पे फोकस करो, ठीक है। हाफिजुद्दीन, आपका बेटा जो कैपेसिटर होता है वो लैगिंग पावर डिलीवर करता है या लीडिंग एब्जॉर्ब करता है, आप ऐसा कह सकते हो। इंडक्टर लैगिंग एब्जॉर्ब करता है या लीडिंग डिलीवर करता है, आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है। कैपेसिटर जब डिलीवर करता है क्यू तो क्यू पॉजिटिव लिया जाता है, पॉजिटिव का मतलब होता है लैगिंग, और कैपेसिटर जब एब्जॉर्ब करता है क्यू तो क्यू नेगेटिव आता है, दैट इज लीडिंग। तो एब्जॉर्बिंग लीडिंग और डिलीवरिंग लैगिंग एक ही बात होती है, ठीक है भाई। तो आप देखो transmission line का तो जो आउटपुट है वो इलेक्ट्रिकल ही है। रिसीविंग एंड पे आप इलेक्ट्रिकल लोड लगाओगे, चाहे ट्यूबलाइट लगाओ, चाहे फैन लगाओ, चाहे एसी लगाओ, चाहे इंडस्ट्रियल लोड लगाओ, इसीलिए transmission line में बात होती है वोल्टेज रेगुलेशन की। अब transmission line में जब वोल्टेज रेगुलेशन की बात होती है तो ये वोल्टेज कहां पे देखा जाता है? ये वोल्टेज देखा जाता है बेटा आउटपुट पे। आउटपुट transmission line के केस में होता है रिसीविंग एंड। कहां पे होता है आउटपुट? Receiving end. तो वोल्टेज रेगुलेशन हम यहां पे क्या कहते हैं? Fluctuation in receiving end voltage as load at receiving end varies. ठीक है, रिसीविंग एंड की वोल्टेज में कितना फ्लक्चुएशन होगा जैसे जैसे आपका रिसीविंग एंड पे लोड वेरी करेगा। तो यहां पे वोल्टेज रेगुलेशन कैसे निकालते हैं? Mod V R zero minus mod V R by mod V rated. ठीक है, ये होता है आपका वोल्टेज रेगुलेशन। क्या होता है? Voltage regulation.
ये बात क्लियर हुई। अब यहां पे मेरे बच्चों ये आपका वोल्टेज रेगुलेशन आ जाता है। तरुण, जो भी बेटा आपका इशू है ना, आप मुझे टेलीग्राम या सोशल मीडिया पे भेज देना। अभी चैट में लिख करके तो ऐसा हो नहीं सकता कि at this point of time मैं सॉल्व कर पाऊं, ठीक है जी। तो यहां पे वी आर जीरो का मतलब होता है receiving end voltage at no load. V R zero is receiving end voltage, receiving end voltage at no load, ठीक है जी। नो लोड का यहां पे सेंस क्या होता है, that I R is equal to zero, I R आपका जीरो रहना चाहिए, ठीक है। हम्म, then how can we improve our voltage regulation? बेटा वो वोल्टेज कंट्रोल में पढ़ा जाता है। और जमशेद भाई, आपको अगर इतनी सारी चीजें जाननी है, मेरा power system का कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स इस चैनल पे पड़ा हुआ है, पूरा डिटेल में देख लो, सौ घंटे के आसपास का कोर्स है। अब देखो क्या होता है, जब transmission line की परफॉर्मेंस स्टडी की जाती है, transmission line का एनालिसिस किया जाता है, तो हमें ना उसको क्लासिफाई करना पड़ता है डिफरेंट कैटेगरीज में। सर ये क्लासिफिकेशन क्यों करते हैं? क्योंकि बेटा जब हम डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज बना रहे हैं ना, Short, मीडियम और लॉन्ग लाइन, तब हम बेसिकली कर क्या रहे हैं, transmission line के सर्किट को हम अप्रोक्सीमेट कर रहे हैं। transmission line के सर्किट को अप्रोक्सीमेशन से क्या होता है कि उसका एनालिसिस थोड़ा सा आसान हो जाता है। तो बेसिकली मैं ये अलग-अलग क्लासिफिकेशन से अपनी मेहनत बचाने की कोशिश कर रहा हूं, अपना एफर्ट बचाने की कोशिश कर रहा हूं। लेकिन एट द सेम टाइम बेटा जब आप अप्रोक्सीमेशन करते हो तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एरर भी इंट्रोड्यूस हो जाता है। तो हमारा काम क्या होता है, हमारा काम होता है एफर्ट को मिनिमाइज करते हुए at the same time error को भी मिनिमम रखना है, या ये कह दो एक्यूरेसी को मैक्सिमम रखना है। तो छोटा मोटा एरर आएगा, बात सही है, लेकिन एट द सेम टाइम हमारी मेहनत भी काफी हद तक बचनी चाहिए। अब देखो transmission line को जब क्लासिफाई करते हैं तो उसकी फिजिकल लेंथ और वेवलेंथ को कंपेयर किया जाता है। हम ऐसे करते हैं एल बाय लैम्डा, लैम्डा जो होता है ना वो कितना होता है, सी इंटू एफ, ठीक है, सी इंटू एफ। तो इसीलिए हम कह देते हैं, सॉरी सी बाय एफ होता है, सी इंटू एफ नहीं, सी बाय एफ, इसीलिए इसको हम कह देते हैं एल एफ बाय सी। अब यहां पे सी तो कांस्टेंट है, सी तो कांस्टेंट है, इसीलिए हम कहते हैं classification on basis of L F, classification on basis of L into F.
ठीक है, तो देखो अगर 50 हर्ट्ज की बात करें तो वहां पे क्राइटेरिया होता है 80 किलोमीटर का, यानी लाइन की जो टोटल लेंथ है अगर वो 80 किलोमीटर से कम है तो it is a short line. अगर L इंटू एफ निकालोगे 50 हर्ट्ज पे, L इंटू एफ आएगा 4000, 4000 किलोमीटर पर सेकेंड। मीडियम लाइन के लिए 50 हर्ट्ज का क्राइटेरिया होता है बेटा 80 किलोमीटर से 200 किलोमीटर, ये 50 हर्ट्ज का क्राइटेरिया है। तो जब आप 50 हर्ट्ज मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा 4000 से 10000। और लॉन्ग लाइन में 50 हर्ट्ज का क्राइटेरिया है ग्रेटर देन 200, यानी L into F 10,000। Sir आप ये L इंटू एफ क्यों बता रहे हो बेटा? क्योंकि किसी क्वेश्चन में अगर मान लो ऐसा दे दिया कि फ्रीक्वेंसी मैंने 50 हर्ट्ज की जगह 500 हर्ट्ज ले ली है, तो 500 हर्ट्ज करते ही फ्रीक्वेंसी यहां पे 8 किलोमीटर आ जाएगा क्राइटेरिया, यहां पे 8 से लेके 20 आ जाएगा और यहां ग्रेटर देन 20 आ जाएगा। यानी कि बेटा आपका ये लेंथ का क्राइटेरिया बदलता रहेगा बेस्ड ऑन फ्रीक्वेंसी। तो ये जो लेंथ डिफाइंड है ये 50 हर्ट्ज के लिए है। अब शुभम कह रहे हैं सर मीडियम लाइन 200 किलोमीटर तक लेते हैं, 240। बेटा ये वाला पार्ट थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है क्योंकि कुछ किताबें 200 किलोमीटर लेती हैं, कुछ जो हैं 240 किलोमीटर लेती हैं। तो आपको ऐसा कंट्रोवर्सी gate में देखने नहीं मिलेगा जहां आपसे मीडियम और लॉन्ग क्लासिफाई करा ले एट द बाउंड्री। अगर ऐसा होगा तो ग्रेस मार्क्स सबको मिलेंगे। बात क्लियर है? अब देखो transmission line को हम ट्रीट करते हैं बेटा as a two port network. Two port network की तरह क्यों ट्रीट किया जाता है? टू पोर्ट नेटवर्क की तरह इसलिए ट्रीट किया जाता है क्योंकि इसके दो एंड है, एक है सेंडिंग एंड और एक है रिसीविंग एंड। वहां पे हम लोग सेंडिंग एंड पे पावर इनपुट दे रहे हैं एक सोर्स की मदद से और रिसीविंग एंड पे पावर ड्रॉ कर रहे हैं लाइन से इनटू अ लोड। तो बेसिकली टू पोर्ट नेटवर्क की कंडीशन क्या होती है? That there must be two ports, one is the input port, one is the output port. तो जब हम लोग transmission line को as a two port network treat करते हैं तो इसके टू पोर्ट पैरामीटर्स में हम लोग यूज करते हैं एबीसीडी पैरामीटर, जिनको कहते हैं transmission पैरामीटर। अगर मैं आपको सच्चाई बताऊं बेटा, transmission पैरामीटर डिफाइन ही किए गए थे for the case of transmission line. किसके लिए डिफाइन किए गए थे भाई? For the case of transmission line. अब यहां पे एबीसीडी पैरामीटर हम क्यों पढ़ रहे हैं? देखो मैंने आपको बताया हम तीन मॉडल की बात करेंगे, Short, मीडियम और लॉन्ग। किसकी बात करेंगे? Short, मीडियम और लॉन्ग। तो बेटा तीनों लाइंस के लिए आपका एनालिसिस अलग-अलग होगा, आपका मॉडल अलग होगा, करंट वोल्टेज का इक्वेशन अलग होगा, पावर का इक्वेशन अलग होगा। इससे बेहतर यह हो कि अगर मैं पूरा एनालिसिस एबीसीडी की टर्म्स में कर लूं, यानी मैं करंट वोल्टेज एबीसीडी में निकाल लूं, मैं एफिशिएंसी एबीसीडी में निकाल लूं, मैं वोल्टेज रेगुलेशन एबीसीडी के अंदर निकाल लूं, ठीक है, और साथ साथ मैं पावर भी ABCD में निकाल लूं, तो फिर मैं क्या करूंगा, शॉर्ट, मीडियम और लॉन्ग लाइन के लिए अलग अलग ABCD पैरामीटर डालता रहूंगा। शॉर्ट की वैल्यूज अलग, मीडियम की अलग, लॉन्ग की अलग, लेकिन फॉर्मूला एक रहेगा, क्योंकि फॉर्मूला किसमें होगा, ABCD के टर्म्स में। मुझे बस क्या करना होगा, based on the model of the line I will have to change the values of A, B, C and D. बात चमक रही है अच्छे से, बताइए ये बात चमक रही है? जमशेद मेरे भाई देखो, पहली बात तो बेटा ये AMA session है नहीं, है ना। मुझे पता है तुम्हें power system में हो सकता है बहुत सारी क्वेरीज हो, बहुत सारे डाउट हो, लेकिन ये सेशन उसके लिए नहीं है। ये gate 2023 का क्रैश कोर्स है। फिर मैंने तुम्हें बताया अगर तुम्हें पूरा power system डेप्थ में सीखना है, आप सर्च कर लो power system kreatryx या power system Ankit Goyal, आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। आराम से फुर्सत से बैठ के पढ़ो, but please don't make this a doubt session, this is not a doubt session, ठीक है। चलो अब जब ABCD पैरामीटर की बात करते हैं तो देखो ऐसे दिखाते हैं, पहले पोर्ट पे sending end voltage, sending end current, दूसरे पोर्ट पे receiving end voltage and receiving end current. अब ABCD पैरामीटर्स की इक्वेशन क्या होती है, यहां पे ऐसे होती है VS is equal to AVR plus BIR, और यहां पे ये ध्यान देना IS एंटर करता है, IR आपका लीव करता है, and IS is CVR plus DIR। तो इसको ना अक्सर हम लोग मैट्रिक्स की फॉर्म में दिखाते हैं, VS IS is equal to A B C D VR and IR। अब आपको एक चीज और नोटिस करनी है बेटा, ये जो इक्वेशन है ना VS और IS की, these equation are on per phase basis. किस पे है? पर फेज बेसिस पे है, यानी यहां पे आपको फेज वोल्टेज और फेज करंट का यूज करना है। दूसरी बात क्या होती है बेटा, ये जो ABCD पैरामीटर्स भी होते हैं ना, these are complex values. क्या होते हैं? These are complex values. और ये बात को बिल्कुल बेटा अपने दिमाग में रखेंगे कि transmission line को as a star connection treat किया जाता है, यानी phase current is same as the line current but phase voltage is the line voltage by root three. मैंने बताया था ना आपको पहले ही कि फेज वोल्टेज होती है line voltage by root three and phase current is same as that of line current. ठीक है जी, ये चीज आपको दिमाग में रखनी है। अब अगर हम रिसीविंग एंड को ओपन सर्किट कर दें तब सेंडिंग एंड से कितना इंपिडेंस नजर आएगा। अगर बेटा आपने IR को जीरो कर दिया तो आपका जो VS है वो बन जाएगा A, वी आर जीरो, ठीक है, ए वी आर जीरो। और पता है यहां से ना आपको एक चीज और मिल गई, सोचो तो आपको क्या मिल गया, no load receiving end voltage, क्योंकि नो लोड का मतलब तो यही था ना कि I R is zero. तो यहां पे मेरे बच्चों आपको वी आर जीरो क्या मिल गया, वी एस बाय ए। तो अगर आपको transmission line का ए पैरामीटर पता है, ए बी सी डी का ए पैरामीटर पता है, तो आपको नो लोड वोल्टेज भी मिल सकती है mod V S by A. Mod V S ना हमेशा नोन होता है क्योंकि सेंडिंग एंड पे क्या लगा है, सोर्स। सोर्स का वोल्टेज तो फिक्स रहेगा, सोर्स माने एक सिंक्रोनस जनरेटर है ना, तो सिंक्रोनस जनरेटर का वोल्टेज तो फिक्स है। तो अगर आपको transmission line का ए पैरामीटर पता है तो सिंक्रोनस जनरेटर की जो आउटपुट वोल्टेज है that divided by A will give you the no load receiving end voltage. अब receiving end short circuited, short circuit का मतलब है भाई V R is zero, V R is zero. अच्छा पहले ये भी देख लेते हैं, यहां पे I S आ जाएगा सी वी आर जीरो, तो जेड एस जो होगा या जेड ओ सी लिख देते हैं इसको, जेड ओ सी जो सेंडिंग एंड पे देखोगे V S upon I S, it will come out as A by C. अब अगर वी आर को जीरो कर दिया तो वी एस आ जाएगा B I R and I S will be D I R. अब अगर आप बेटा सेंडिंग एंड पे इंपिडेंस देखें, इसको बोलोगे short circuit impedance, V S by I S is B upon में डी। कितना आएगा, बी अपॉन में डी। अब transmission line को हम लोग कहते हैं कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस। transmission line के अंदर एक कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस डिफाइन की जाती है बेटा, लेकिन इसका सिग्निफिकेंस आप आगे समझोगे। सिग्निफिकेंस आप कब समझोगे बेटा, जब आप transmission line के अंदर वेव्स की बात करते हो। कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस एक्चुअल इंपिडेंस नहीं होती है लाइन की, मतलब ऐसा नहीं है transmission line के अंदर इतनी इंपिडेंस लगी है ना। transmission line पे जब वेव प्रोपोगेट करती है ना, तो एक्चुअल में वेव के जो वोल्टेज करंट का रेशो होता है that is, that is your characteristic impedance. तो हम लोग यही कह देते हैं characteristic impedance is nothing but, but the impedance offered to the impedance offered to the travelling wave inside a transmission line. तो यहां पे देखो ये है आपका ओपन सर्किट, यहां पे आपने जेड ओ सी निकाला, ये आया आपका A by B, sorry A by C, ठीक है, तो आपका जो कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस होगा ना मेरे बच्चों, characteristic impedance that will be geometric mean of Z O C into Z S C. तो ये होता है under root A B by C D. ठीक है, आगे के लिए मैंने आपको इसीलिए पहले ही बता दिया है, this is the impedance offered to travelling wave in a transmission line. ठीक है, तो ऐसी कोई इंपिडेंस होती नहीं है। बेसिकली जब वेव नेचर स्टडी करते हैं तो वोल्टेज और करंट का जो रेशियो आता है दैट इज जेड सी। ठीक है, अब चलो ये बताओ फटाफट से, for transmission line which of the following relation is true. बताइए transmission line के लिए इनमें से कौन सा रिलेशन सही है, फटाफट आंसर कीजिए। चलिए come on everyone. Yes A. तो हमेशा याद रखेंगे, एक बात को हमेशा याद रखेंगे कि all practical, all practical transmission line are always symmetrical and reciprocal. ये आप नेटवर्क में पढ़ते हो ना, टू पोर्ट नेटवर्क में, are always symmetrical and reciprocal. तो सिमेट्री से यहां पे क्या कंडीशन बनती है, सिमेट्री की कंडीशन होती है भाई that A equal to D, और रेसिप्रोसिटी की कंडीशन क्या होती है, A D minus B C equal to one. ठीक है, तो ये होना जरूरी है, मतलब प्रैक्टिकली ऐसा देखा जाता है। तो हम लोग क्या कहते हैं, जो मॉडल इन कंडीशन को सेटिस्फाई करें जो कि प्रैक्टिकली मुझे नजर आ रही हैं, वो मॉडल अच्छे मॉडल्स हैं। अगर इन कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेंगे यानी वो मॉडल ही बेकार है, क्योंकि प्रैक्टिकली ऐसा होता है। और अगर मॉडल प्रैक्टिकलिटी को रिप्रेजेंट ना करे then that is not a good model. अगला देखिए, अगला देखिए, आपको जनरलाइज कांस्टेंट दिए हैं transmission line के, रिसीविंग एंड का लोड दिया है, आपसे सेंडिंग एंड का वोल्टेज पूछ रहा है, line to line, sending end line voltage. Come on everybody, निकालें। देखो सबसे पहले ना जब आपको लोड दे रखा हो, रिसीविंग एंड वोल्टेज दे रखा हो, तो सबसे पहले तो आप रिसीविंग एंड का करंट निकाल लिया करो। पहले ये भी देखना बेटा जो लोड दिया है ना वो रियल पावर है या फिर एपरेंट पावर है। रियल पावर है तो पावर फैक्टर का यूज होगा root three V cos phi, root three V cos phi one sixty nine point one two three ये आया, ठीक है। अब आपको वी एस लिखना है, A V R plus B I R, I R जो है ना इसको भी आप किलो में कर लो, क्यों? क्योंकि आपकी वोल्टेज किलो में है ना, और इसका एंगल क्योंकि ये पॉइंट नाइन लैगिंग है तो minus twenty five point eight four. तो ये ध्यान रखना, ये जो A V R plus B I R वाली इक्वेशन है ये हमेशा आपकी फेज में ही लगती है बेटा, ठीक है, हमेशा फेज में लगती है, ठीक है भाई। तो ये आ रहा है one thirty five point one two seven, लेकिन इसने तो लाइन टू लाइन वोल्टेज पूछा है ना भाई, तो आप रूट थ्री से मल्टीप्लाई भी करेंगे, 231.177 केवी, ये आ गया 231.177 केवी, यही आ रहा है। 235 बता रहे हो आप लोग, 58 मेगावाट था ये, तो यही आ रहा है करंट। मुझे लग रहा है ना तुम लोगों ने पहले का कोई आंसर याद कर रखा है तभी ऐसा हुआ है। हम्म, नहीं, 234.04, मैंने मॉड नहीं लिया शायद, ये आ रहा है 235 तो नहीं आ रहा है ना। V S equal to V R by A, V S तो कभी भी वी आर बाई ए नहीं होता, वी आर होता है V S by A, V R zero जो है that is V S by A, ठीक है। मैंने कहां पे लिखा है देखो, मैंने वी आर जीरो को ही तो लिखा है, वी एस बाई ए सही तो लिखा है। चलो अब आते हैं भाई सबसे पहले मॉडल पे, short transmission line पे। Short transmission line के एनालिसिस में हम लोग क्या करते हैं, जो लाइन चार्जिंग करंट होता है और जो लीकेज करंट होता है बेटा उसको इग्नोर कर देते हैं। दूसरी बात क्या करते हैं, जो रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस पूरी लाइन में डिस्ट्रीब्यूटेड थे उनको हम लंप करके एज अ इंडिविजुअल एलिमेंट दिखाते हैं। तो हम लोग यहां पे क्या कह रहे हैं, that we ignore, ignore line charging and leakage current, ठीक है। और ये आर और एल को आपने लंप कर दिया है। लंप करने का मतलब पता है क्या है कि पूरी लाइन का जो टोटल रेजिस्टेंस है और जो टोटल इंडक्टेंस है आप उसको एक सिंगल एलिमेंट से शो कर रहे हो, यानी ये जो एल है this is inductance in milli henry per kilometre जो आप निकाल रहे थे, मल्टीप्लाइड बाय लेंथ, और ये जो रेजिस्टेंस है that is are, ये भी ओम पर किलोमीटर में चलता है, मल्टीप्लाइड बाय लेंथ। ये मतलब है लंपिंग का कि आपने जो है ना पूरी लाइन का जो टोटल वैल्यू था उसको एक सिंगल एलिमेंट से शो कर दिया।
अब क्योंकि आप एसी की बात कर रहे हो तो आप यहां पे रिएक्टेंस दिखा सकते हो जे ओमेगा एल। अब आप यहां पे देखो बीच में कोई किसी प्रकार का करंट डाइवर्जन या करंट डिवीजन तो है नहीं, इसका मतलब है सोर्स से जितना करंट चला है I S, that will exactly be equal to I R. और ये जो आर प्लस जे एक्स है, ये जो आपका आर प्लस जे एक्स है, इसको हम जेड कह देते हैं, Z equal to R plus J X या फिर R plus J omega L. ये कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया ना। अगर आप मेरे बच्चों केवीएल लगाओगे ना वीएस निकालने के लिए तो it will be V R plus I R Z. अब देखो आपको वीएस और आईएस का इक्वेशन मिल गया, यानी आपको एबीसीडी पैरामीटर मिल चुके हैं इस लाइन के। एबीसीडी पैरामीटर के लिए ना वीएस और आईएस निकालना पड़ता है in terms of VR and IR, in terms of VR and IR. बात समझ में आ रही है? ये देखो, तो यहां पे जो नाम आएगा VS is VR plus Z I R, IS is I R. तो ये पैरामीटर आपको हमेशा ध्यान में रहने चाहिए, I Z sorry one Z zero one. Thank you Sumit, and I hope बेटा you keep learning, keep growing. अब फेजर डायग्राम की अगर बात करें तो देखो यहां पे क्या होता है बेटा, दोनों एंड पे आपका करंट तो सेम है आईएस और आईआर, इसीलिए बेहतर यह रहता है कि हम ना इसी को रेफरेंस मान लें। जो क्वांटिटी सेंडिंग और रिसीविंग एंड पे कॉमन है we consider that as a reference, और फिर अब उससे क्या बना लें, फेजर डायग्राम। देखो कैसे बनता है। सबसे पहले आईएस और आईआर, ये एक ही एरो है, इसको आपने एज अ रेफरेंस ड्रॉ किया, ठीक है। अब मैं कहता हूं लैगिंग लोड मान लो, यानी कि जो वीआर है वो लीड कर रहा होगा, जो वीआर है मेरा वो लीड कर रहा होगा, कितना angle, phi R. Lagging load का मतलब होता है कि करंट लैग करे, करंट लैग करने का मतलब है वोल्टेज का लीड करना। अब आपने बोला ना VR plus I R Z, Z में तो आर और एक्स दोनों हैं, आर और एक्स दोनों हैं, इसका मतलब है बेटा कि आपको एक तो I R into R add करना है, ये आ गया, एक I R into x आपको ऐड करना है, ठीक है।
ये I R into are आ गया और ये I R into x आ गया। जेड का तो ऐसे ही होता है ना। तो जो रेजिस्टेंस का वोल्टेज है बेटा वो तो करंट के सेम फेज में है, और जो रिएक्टेंस का वोल्टेज है वो करंट से 90 डिग्री लीडिंग है। ठीक है, करंट से 90 डिग्री लीडिंग है। बेटा घर के ट्रांसफार्मर से जो घर तक लाइन आती है उसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूटर कहते हैं। ठीक है, वीएस, ये आ गया आपके पास सेंडिंग एंड वोल्टेज, और ये जो एंगल है दिस इज फाई एस। अब देखो यहां पे जो इक्वेशन निकाली जाती है ना मेरे बच्चों, वो निकाली जाती है same as that of a synchronous machine. किसके जैसी इक्वेशन आती है हमारे पास? सिंक्रोनस मशीन जैसी। ठीक है, तो हम क्या करते हैं ना, यहां पे इसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट देख लेते हैं। किसके? वीएस के, वीआर के। वीएस और वीआर के दो दो कंपोनेंट देख लेते हैं, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। ठीक है भाई, अब देखो यहां वीएस का जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा that will be VS cos phi S, which will be same as the sum of horizontal voltage. VR का हॉरिजॉन्टल ये हुआ और करंट वाले का हॉरिजॉन्टल है IRR। ऐसे VS का जब वर्टिकल कंपोनेंट लोगे, it will be vertical component of VR, और फिर करंट वाला जो वर्टिकल ड्रॉप है IRX। अब यहां से क्या फायदा हो गया, अगर स्क्वायर करके ऐड कर लें तो VS मिल जाता है VR cos phi R plus IR into R whole square, ठीक है, और VR sin phi R plus IRX का होल स्क्वायर, ठीक है, अंडर रूट। और अगर दोनों का रेशो ले लो तो आप tan phi s भी निकाल सकते हो। बस यहां पे बेटा आपको ध्यान क्या रखना है, ये जो फॉर्मूला आपने डिराइव किया है, ये फॉर्मूला आपने जो है ना लैगिंग पावर फैक्टर के लिए डिराइव किया है, और क्योंकि आपने लैगिंग पावर फैक्टर के लिए डिराइव किया है, लीडिंग के लिए आपको क्या करना होगा, आपको फाई आर को नेगेटिव रखना होगा। ठीक है, लीडिंग पावर फैक्टर के लिए आप यहां पे फाई आर को नेगेटिव रख देंगे बस।
हम्म, पावर लॉस तो होगी नितिन भाई, कैसी अजीबो गरीब बात करते हो। कोई भी वायर लोगे उसमें हीटिंग तो आएगी ना बेटा, उसको कैसे सुपर कंडक्टर बना रहे हो क्या? ये बात क्लियर हो गई? तो देखो यही फेजर डायग्राम है, तो आपको बेसिकली ये ध्यान रखना है कि मैंने आपको ये डेराइव तो करा ही दिया, for leading power factor use negative phi R, यानी कि देखो अगर आपके पास ऐसा आता है पॉइंट एट लैगिंग तो फाई आर होगा थर्टी सिक्स पॉइंट एट सिक्स, और अगर पॉइंट एट लीडिंग है तो आपका फाई आर होगा minus thirty six point eight six. ठीक है, तो इस हिसाब से आपका फाई आर पॉजिटिव और नेगेटिव आपको पुट करना पड़ेगा। ठीक है भाई, अब जीरो वोल्टेज रेगुलेशन की कंडीशन क्या होती है विदाउट लोड के? अरे भाई फीडर में लोड नहीं होता, लेकिन उसके आगे वाली वायर डिस्ट्रीब्यूटर में तो लोड होता है। अगर डिस्ट्रीब्यूटर लोड को सप्लाई कर रही है तो करंट होके तो फीडर से ही जा रहा है। सोचने वाली बात है नितिन भाई, अगर ऐसा बोलें कि जनरेटर पे लोड नहीं है बट जनरेटर के आगे ट्रांसफार्मर है, फिर transmission line है, फिर लोड है, बट वो करंट आ तो जनरेटर से ही रहा है, ऐसा थोड़ी है जनरेटर में लॉस नहीं होगा। पुष्पा शीश पूछ रहे हैं इस बार gate में ट्रैवलिंग वेव चैप्टर है। पहली बात तो ट्रैवलिंग वेव नाम का ना तो कभी कोई चैप्टर था ना कभी कोई चैप्टर होगा। ठीक है, दूसरी बात, दूसरी बात क्या है भाई कि जो भी आपका ट्रैवलिंग वेव है वो बहुत एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, तो उस पर तो क्वेश्चन आ ही सकता है, क्यों नहीं आ सकता? ऐसा थोड़ी है इस बार gate का सिलेबस बदला है। अब जीरो वोल्टेज रेगुलेशन जो होती है बेटा transmission line में, वो आती है at leading power factor, at leading power factor. यहां पे कंडीशन ये होती है कि mod V S must be equal to mod V R, और इसके लिए जो कंडीशन आती है ना वो ये आती है, देखो cos theta plus phi R is minus I R Z by two V R. पहली बात तो देखो यहां पे जो आप वैल्यूज रखोगे ये सारी values all are per phase. दूसरी बात है कि use positive value of phi R क्यों सर लीडिंग में तो नेगेटिव लेना था? बेटा यहाँ नेगेटिव मान के पहले से माइनस साइन लगा लिया था, तब डिराइव किया था, ठीक है, क्योंकि हमने ऑलरेडी कंसीडर कर चुके हैं नेगेटिव साइन। अब आप दोबारा लोगे तो गड़बड़ हो जाएगी ना, समझ में आ रही है बात? इस फॉर्मूले को जब हमने डिराइव किया है तो हम नेगेटिव साइन पहले ही कंसीडर कर चुके हैं, अब अगर आप दोबारा लोगे तो दिक्कत आ जाएगी। अब यहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी होती है? थीटा जो है ना transmission line की इंपिडेंस का एंगल होता है। तो देखो transmission line में रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस है, ये उसका इंपिडेंस एंगल है, ठीक है, ये बात समझ में आई। मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन जो होती है this occurs at lagging power factor. ये कहां पे ऑकर होती है बेटा? This occurs at lagging power factor. और इसकी कंडीशन क्या होती है? इसकी कंडीशन होती है फाई आर बराबर थीटा। क्या होती है? फाई आर बराबर थीटा। और मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन आती कितनी है? That is Z P U, ठीक है, at full load. Z P U is per unit impedance of transmission line. मैं बार बार ये चीज क्यों मेंशन कर रहा हूं बेटा, क्योंकि क्या होता है ना, देखो आपके पास दो इंपिडेंस होती हैं, एक तो लोड की होती है और एक होती है transmission line की। तो मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन में जो इंपिडेंस नजर आ रही है that is the impedance of transmission line, ना कि लोड की, ठीक है, लोड की इंपिडेंस की बात नहीं है। अब देखो अगर अगर हम इसके फेजर डायग्राम की बात करें, देखो दो चीजें हैं। एक तो क्या है ना, मैं आपको पहले एक सर्किट बना के दिखाता हूं। यहां पे हो क्या रहा है, देखो एक transmission line का मॉडल है ना आपका, ऐसे सिंपल। इसके आगे ना आपने लोड कनेक्ट किया हुआ है, लोड के अंदर भी रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस है, लाइन के अंदर भी रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस है। तो ये है आपका Z line और ये है आपका Z load. अब कंडीशन हमको ये गिवन है मेरे भाई कि जो लोड का x बाय आर रेशो यानी जो लोड का एंगल है that is less than the angle of line, ठीक है, एंगल ऑफ लाइन। लाइव हो सर या रिकॉर्डेड चला दिया बेटा, घोंचूलाल यूट्यूब पे दिख जाता है कि स्ट्रीमिंग हो रही है या प्रीमियर हो रहा है। प्रीमियर रिकॉर्डेड होता है, स्ट्रीमिंग लाइव होती है। बताओ कैसे कैसे तुम कर रहे हो भाई।
देखो सबसे पहले अब फेजर डायग्राम देखना, ये I S और I R हो गया। अब लोड का ये जो एक्स बाय आर होता है ना बेटा, ये टेन फाई आर होता है बेसिकली, रिसीविंग एंड का एंगल, और ये जो होता है ये टेन थीटा होता है। तो बेसिकली आप ये कहना चाह रहे हो theta is greater than phi R. अब देखो आपने फाई आर छोटा बनाया, ये रिसीविंग एंड का वोल्टेज है, ये है आपका फाई आर. अब आप रिसीविंग एंड के वोल्टेज में क्या ऐड करते हो बंधु, एक तो रेजिस्टेंस का ड्रॉप ऐड करते हो, ये लो जी जो रेजिस्टेंस, अ, करंट के पैरेलल है। एक आप बेटा रिएक्टेंस का ड्रॉप ऐड करते हो, रिएक्टेंस मैं काफी बड़ी बना रहा हूं रेजिस्टेंस के मुकाबले। उसका सिंपल सा लॉजिक क्या है कि भाई आपका थीटा काफी बड़ा होना चाहिए, और थीटा बड़ा होने का मतलब ये होता है कि रिएक्टेंस काफी बड़ी होनी चाहिए रेजिस्टेंस से। देखो दिख रहा है ना, ये जो थीटा है this is much much greater than phi R, theta is much much greater than phi R. अब यहां से जो आपने बनाया this will come out as V S. अब आपको पता है नोटिस यहां पे क्या करना है, आपको नोटिस ये करना है कि फाई एस जो आ रहा है वो फाई आर से बड़ा आ रहा है, ठीक है। फाई एस अगर फाई आर से बड़ा आ रहा है बच्चों, तो इसका मतलब है सेंडिंग एंड का जो पावर फैक्टर है that is less than receiving end power factor, ठीक है। और तुम लोग यार लाइव की डिमांड तो ऐसे करते हो कि सर लेक्चर लाइव है या रिकॉर्डेड चला दिया है, जैसे सारे के सारे लाइव ही देख रहे होगे सारे वीडियोस, है ना। रिकॉर्डेड तो देखते ही नहीं हो तुम लोग, जितने भी हमारे व्यूज आते हैं वो तो लाइव में आ जाते हैं हमेशा, ऐसी बात है ना। अब देखो अगर अब की बार उल्टा कर दिया जाए, यानी लोड का एक्स बाय आर रेशियो ज्यादा कर दिया जाए, अगर मेरे भाई लोड का एक्स बाय आर रेशियो ज्यादा है तो इससे क्या समझते हो, इससे ये समझते हो इस बार that phi R is greater than theta. या फिर आप पता है ये भी कह सकते हो कि transmission line का ना रिएक्टेंस कम है, रेजिस्टेंस ज्यादा है, तो रेजिस्टेंस रिएक्टेंस को डोमिनेट कर रहा है। और ऐसा पता है कहां होता है, ऐसा डिस्ट्रीब्यूटर में होता है। डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर ना रेजिस्टेंस हमेशा रिएक्टेंस को डोमिनेट करता है। वह सोचने वाली बात है, तुम लोगों को लाइव बुलाने के लिए वीडियो तक तो प्राइवेट करने पड़ते हैं, और फिर वीडियो प्रीमियर कर दो तो सर लाइव क्यों नहीं पढ़ा रहे। देखेंगे हम रिकॉर्डेड, लेकिन आप लाइव पढ़ाओ। कैसी कैसी इच्छाएं लेके चलते हो तुम लोग, कभी कभी तो समझ नहीं आता। देखना तुमको रिकॉर्डेड है लेकिन लेक्चर लाइव लगना चाहिए, है नहीं है? टीचर मेहनत करता रहे, हम अपने कन्वीनियंस पे देखेंगे।
ये आ गया। तो देखो इस बार थीटा जो है फाई आर के मुकाबले कम है। अब यहां से अगर हम सेंडिंग एंड का वोल्टेज बनाएंगे तो देखो ये आएगा वी एस। अब की बार आपको एक चीज देख के नजर आएगी कि फाई एस जो है फाई आर से कम आ रहा है, ठीक है, phi S is less than phi R, यानी सेंडिंग एंड का पावर फैक्टर रिसीविंग एंड से बेहतर होगा, बड़ा है तो बेहतर है, ठीक है भाई, सेंडिंग एंड का पावर फैक्टर रिसीविंग एंड से बड़ा है। चलो अब बात आती है बेटा approximate, approximate voltage regulation. Approximate voltage regulation ना एकदम ट्रांसफॉर्मर की तरह निकाली जाती है। मेरे भाई मुझे गुस्सा उस्सा कुछ नहीं आया, बस तुम लोग क्या है ना, मतलब मुझे इतने साल हो गए, दस साल पढ़ाते पढ़ाते, बट स्टूडेंट्स को देख के मेरा चौंकना बंद नहीं हुआ। कुछ ना कुछ ऐसी बात, ऐसी कुछ ना कुछ तुम बोल दोगे, कुछ कह दोगे, लिख दोगे, जिससे मैं शॉक्ड हो जाता हूँ कि सच में ऐसा है। बेटा अभी फॉल्ट तो चल नहीं रहा है स्टडी सेंटर, तो बेटा सेंटर पे जाके पढ़ाई करो फॉल्ट की। अभी जब हम पढ़ाएंगे तब यहाँ पे पढ़ लेना। आईडी ऐसी ऐसी बनाएंगे स्टडी सेंटर, इतनी तो तुम स्टडी नहीं कर रहे जितने सेंटर तुमने लिख रखे हैं। अब ये देखो मैंने लैगिंग पावर फैक्टर के लिए बनाया। अब मुझे अगर वीएस चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे I R into are एक वोल्टेज ड्रॉप ऐड करना पड़ेगा, ठीक है भाई। ये देखो I R into are जो बनेगा ना वो आर आई आर के सेम फेज में होगा। देख रहे हो तरकीब, पहले I R के पैरेलल बनाया, फिर उसको उठा के ले गए, फिर I R into x इससे 90 डिग्री लीड करता है, तुम तो जानते ही हो भाई, एक्सपर्ट लोग हो। ये आ गया I R into x. अब बेटा ओरिजिन से जब हम जोड़ेंगे यहां पे, this we will get as V S, this we will get as V S. अब यहां पे किया क्या जाता है बंधु, यहां पे एक ऐसी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ये डेरिवेशन ट्रांसफॉर्मर में भी होता है ना। अब इसका एक आर्क बनाते हैं और कहते हैं ये लेंथ भी वी एस ही है, लेकिन अप्रोक्सीमेशन के मामले में हम क्या करते हैं, देखो अप्रोक्सीमेशन के मामले में ये जो छोटी सी लेंथ बचती है ना, ये वाली, इस लेंथ को हम इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। तो हम कह देते हैं वीएस जो होगा वो O A plus A B plus B C होगा। हम ये कह देते हैं mod V S is approximately O A plus A B plus B C. आगे की छोटी सी लेंथ को इग्नोर कर देते हैं, तो ये होता है V R plus I R R cos phi R एक्स वाला इसके परपेंडिकुलर है, इसीलिए I R X sine phi R. अब देखो आप एक चीज समझना बेटा, यहां पे आप लोगों ने जो एबीसीडी पैरामीटर निकाले थे उसमें ए कितना आया था, वन था, ठीक है। आपका जो ए आया था वो कितना था, वन था, है। जीरो वोल्टेज रेगुलेशन सिंक्रोनस जैसा और अप्रोक्सीमेट वोल्टेज रेगुलेशन ट्रांसफार्मर जैसा क्यों है? भाई जो अप्रोक्सीमेशन ट्रांसफार्मर में कर रहा था वही अगर transmission line में करूंगा तो क्या इंडक्शन जैसा आएगा रिजल्ट? ट्रांसफार्मर जैसे ही तो आएगा। और जब एग्जैक्ट कर रहा था तो एग्जैक्ट में सिंक्रोनस वाले रिजल्ट मिल रहे थे। ये जो दोनों निकाले थे हमने, कहां गए? हाँ, ये जो दोनों निकाले हैं दोनों सिंक्रोनस वाले ही है ना, क्योंकि ये सर्किट सिंक्रोनस का है भाई। ये सर्किट भी तो सिंक्रोनस में ही होता है, यहाँ ई एफ होता है, यहाँ वी टी होता है, बीच में आर और एक्स होता है। तो एग्जैक्ट जब मैं निकालता हूं तो it comes out as a synchronous machine. अब जब अप्रोक्सीमेशन ट्रांसफार्मर वाला लगा रहा हूं तो रिजल्ट भी तो ट्रांसफार्मर वाला मिलेगा। अच्छा देखो मैं आपको क्या बता रहा था भाई कि आपका यहां पे जो ए पैरामीटर है वो वन है, तो मॉड वी आर जीरो जो कि होता है mod V S by mod A is mod V S. तो जो आपका वोल्टेज रेगुलेशन आता है वो वी आर जीरो लेते थे ना, तो वो यहां पे ये आ जाता है शॉर्ट लाइन के अंदर, ठीक है, क्योंकि ए वन हो जाता है ना तो वी आर जीरो जो है वी एस के बराबर हो जाता है। तो ये जो फॉर्मूला है this is only for short line, क्योंकि अगर और कोई लाइन होगी ना तो वी एस की जगह वी एस बाई ए लिखना पड़ेगा। ये तो शॉर्ट लाइन के अंदर ए की वैल्यू वन है, तो शॉर्ट लाइन के अंदर आपका वी एस आ जाता है वी एस बाई ए की जगह। अब यहां पे बेटा इस लॉजिक से वोल्टेज रेगुलेशन कितना बनता है, I R V S minus V R करोगे ना, आर कॉस फाई आर, ये देखो ये ट्रांसफॉर्मर वाला फॉर्मूला बन जाएगा, X sine phi R by V R. इसको हम ऐसे कर देते हैं R P U cos phi R plus X P U sine phi R. ये हमारा वोल्टेज रेगुलेशन का एक्सप्रेशन आ जाता है, R P U cos phi R plus X P U sine phi R. और फिर वही बात है बेटा, लीडिंग पावर फैक्टर पे आप फाई आर को नेगेटिव डाल दोगे, ठीक है, लीडिंग पावर फैक्टर पे आप फाई आर को नेगेटिव डाल देंगे, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। के के जी का सवाल है, सर आप हमेशा सीरियस रहते हो, आपको मुस्कुराते हुए नहीं देखा है, इस बार gate में पूछा जा रहा है क्या ये कि अंकित सर कितने से कितने बजे के बीच मुस्कुराते हैं?
शाश्वत जी पूछ रहे हैं पिछले केसेस से क्या समझे बेटा? केसेस से ये समझे कि अगर ऐसा केस देखा जाए तो ये फीडर में देखने मिलता है, फीडर में सेंडिंग एंड का पावर फैक्टर रिसीविंग से खराब होता है और ये ज़्यादातर डिस्ट्रीब्यूटर में देखने मिलता है, वहाँ सेंडिंग एंड का पावर फैक्टर रिसीविंग से बेहतर होता है। ये समझेंगे। हाँ, यूजुअली देखो अप्रोक्सीमेट फॉर्मूला हमको यूज करना चाहिए, सॉरी अवॉइड करना चाहिए gate के लिए, आप एग्जैक्ट रिजल्ट पे काम करो। लेकिन जब डेटा ही आपके पास इतना ना हो कि आप एग्जैक्ट रिजल्ट लगा पाओ या एग्जैक्ट फॉर्मूला लगा पाओ, then we need to use the approximate result. अब यहां पे देखो यूजिंग अप्रोक्सीमेट वोल्टेज रेगुलेशन, तब भी ना जो आपकी मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन की कंडीशन है वो सेम आती है, यानी phi R equal to theta and maximum voltage regulation is Z P U. ठीक है, तो यानी मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन सेम आती है एज एग्जैक्ट कंडीशन, एग्जैक्ट वाली ही आती है। लेकिन जीरो वोल्टेज रेगुलेशन की जो कंडीशन है ना बेटा, वो थोड़ी सी बदल जाती है। ये लीडिंग पावर फैक्टर लोड पे आती है और यहां पे फाई आर हो जाता है 90 माइनस थीटा, या ये कह लो cos theta plus phi R is zero. तो जीरो वोल्टेज रेगुलेशन की जो कंडीशन है ना, वो आपकी अप्रोक्सीमेट और एग्जैक्ट में अलग-अलग आती है, but maximum voltage regulation same आती है। अब समझ आया कुछ वीरेंद्र भाई? बोलो। दो तरह से निकाल सकते हो, एग्जैक्ट वाला कौन सा मेथड है, सिंक्रोनस वाला, अप्रोक्सीमेट वाला कौन सा मेथड है, ट्रांसफॉर्मर वाला। उसमें मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन की कंडीशन तो सेम है, लेकिन जीरो वोल्टेज रेगुलेशन की कंडीशन डिफरेंट है। तो देखो मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन जो आती है कितने एंगल पे आती है, tan inverse X by R पे, और zero voltage regulation tan inverse R by X पे, आर बाय एक्स पे। मैक्सिमम आती है लैगिंग पावर फैक्टर पे, जीरो आती है लीडिंग पे, और लीडिंग पे ज्यादातर आपकी वोल्टेज रेगुलेशन नेगेटिव देखने मिलती है। लीडिंग पे आपको ज्यादातर वोल्टेज रेगुलेशन नेगेटिव देखने मिलती है। बात क्लियर है? चलो अब शॉर्ट लाइन के क्वेश्चन देखते हैं, फिर मीडियम लाइन कराऊंगा। A short line has a series impedance of 20 plus J50. It delivers a load of 50 megawatt at 0.7. Determine ABCD parameter, voltage regulation, receiving end का वोल्टेज दिया है। अब ABCD parameter तो बड़े सिंपल है भाई, वन जेड जीरो वन, तो फटाफट निकाल दो। ये Z को पोलर फॉर्म में भले ही कन्वर्ट कर लो, वरना ऐसे भी छोड़ दो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो तुम तो, अ, वोल्टेज रेगुलेशन पे काम करो, ABCD में तो कुछ भी नहीं है।
जब भी लोड दे रखा है, रिसीविंग एंड का वोल्टेज दे रखा है, पहले आप करंट निकाल लीजिए, मेरे साथ साथ करो भाई, पहले करंट निकाल लो। हमेशा पहला स्टेप यही करना है, करंट निकालना है, ठीक है। तो ये आ रहा है 187.45, ठीक है। अब आपको जब सेंडिंग एंड का वोल्टेज चाहिए, मैग्नीट्यूड से ही तो मतलब है, V R cos phi R, kilo में ले लो कोई दिक्कत नहीं है, कॉस फाई है 0.7 plus I R R, current को भी किलो में करना पड़ेगा फिर, into resistance whole square plus, अब यहां पे साइन फाई देखना पड़ेगा। तो देखो जब कॉस फाई 0.7 है तो यहां पे फाई आर निकाल सकते हो ना, कितना होगा 45.573, 45.573, तो वही आएगा साइन, और लैगिंग है ना तो फाई को नेगेटिव मत रखना, plus point one eight seven four five into fifty whole square under root. अब देखें भाई ये कितना आ रहा है, सभी लोग बताओ। मेरा आ रहा है 136.39। अब देखो जब वोल्टेज रेगुलेशन निकालोगे ना बेटा, थोड़ा सा केयरफुल रहना कि वीएस और वीआर या तो दोनों के दोनों आप लेना फेज में, या फिर आप दोनों के दोनों लेना लाइन में। तो जैसे देखो मैं फेज में ले रहा हूं, ठीक है, यहां पे जो दोनों वैल्यूज हैं ये मैं फेज में ले रहा हूं।
Seven point three eight percent या ठीक है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो या तो दोनों वोल्टेज फेज में लेना वोल्टेज रेगुलेशन निकालते हुए, या दोनों लाइन में। चलो अगला देखो जरा। A single phase 50 hertz system supplies an inductive load of 500 kilowatt at 0.8 lagging through a 25 kilometer line. अब देखो ये जो आर और एल दिए हैं डिस्ट्रीब्यूटेड दिए हैं ना, पर यूनिट लेंथ दिए हैं, तो पहले इनको लंप कर लो, ठीक है, पहले इनको लंप कर लो, और फिर वी आर दिया है 10 केवी, आपसे रेगुलेशन और एफिशिएंसी पूछ रहा है। आर्यन एक तरह से बेटा मैंने किया तो एबीसीडी पैरामीटर से ही है ना, V R plus I R Z, आप A V R plus B I R कह सकते हो क्योंकि ए तो 1 है और बी जेड होता है, तो V R plus I R into Z basically A V R plus B I R ही तो हुआ। पहले रिसीविंग एंड का करंट निकाल लो और ये इंपिडेंस पता कर लो लाइन की। पहले I R निकाल लो, सिंगल फेज लाइन बोला, ये ध्यान देना, तो रूट थ्री वगैरह मत ले बैठना। पावर फैक्टर है point eight, fifty by point eight, sixty two point five ampere. अब जब Z लोगे R into length plus J, 50 hertz है ना, तो omega is 100 pi, point six three milli henry per kilometre, और लेंथ है 25 किलोमीटर, तो किलोमीटर तो कट ही जाएगा। निकाल भी दिया इसका आंसर, इतनी जल्दी वैसे आना तो नहीं चाहिए था। देखते हैं क्या किए हो। 4.948 ये हुआ। अब यहां पे बात है कि आपका वीएस कितना आएगा, वीआर 10 केवी किलो में ही रहने दो, cos phi R plus I R R, अब कॉस फाई अगर पॉइंट एट है तो साइन फाई पॉइंट सिक्स है, plus I R into X ten point two one two five. अब यहां voltage regulation ten point two one two five minus ten by ten into hundred, तो टू पॉइंट वन टू फाइव। अच्छा, तुमने यहीं से जज कर दिया डी आएगा, क्योंकि बाकियों में वोल्टेज रेगुलेशन काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप लॉस की बात करें बेटा तो करंट है I sixty two point five square into R, ये आपका लॉस होगा, ठीक है। तो one point nine zero four kilowatt. अब लोड फाइव हंड्रेड किलोवाट का है ना, फाइव हंड्रेड बाय पाँच सौ एक पॉइंट नौ जीरो चार आउटपुट प्लस लॉस 99.62, ठीक है। तो आंसर विल बी डी। लेकिन बेटा कई बार वोल्टेज रेगुलेशन हाई भी आ सकती है, डेटा ऐसा सेट कर सकता हूं, ये मत सोचना कभी भी हाई नहीं आएगी। चलो अगला देखो, for a 50 hertz transmission line having a length of 20 kilometre, receiving end load given है, रेजिस्टेंस इंडक्टेंस गिवन है, परसेंटेज रेगुलेशन करो। वैसे जो है ना इंडक्टेंस नहीं है, ये रिएक्टेंस है, यूनिट देखना ये रिएक्टेंस है, ठीक है। करो फटाफट से।
तुमने ब्रैकेट वगैरह गलत लगा दिया होगा, और क्या, और कोई लॉजिक नहीं हो सकता। हम्म, थ्री फेज मान लो, इलेवन केवी दिया है, लोड भी मेगावाट में है। चलो इतने मैं भी शुरू करता हूं इस क्वेश्चन को। पहले हम I R निकालेंगे, ten megawatt by root three into eleven K V into point eight six six. यहां पे मुझे क्लियर दिख रहा है कि फाई आर जो है ना थर्टी डिग्री है, लोड का जो पावर फैक्टर है। अब रूट थ्री बाय टू यानी three by two, two by three, six zero six point zero six, यही आ रहा है करंट। अब यहां पे जब आप वी एस निकालोगे फॉर वोल्टेज रेगुलेशन, तो वी आर लिखोगे ग्यारह बाय रूट तीन, किलो में ही लेके चलते हैं, point eight six six plus point six zero six current भी किलो एम्पियर में ले लिया। अब रेजिस्टेंस है point zero five into twenty, one ohm, और रिएक्टेंस ऐसी आ जाएगी थ्री ओम, इससे तीन गुना है ना। अगर ये देखो ये कॉस थर्टी है बेटा, तो यहां पे साइन थर्टी आएगा और रिएक्टेंस है थ्री, ये होगा, ठीक है। मेजरमेंट का वेटेज कितना होता है gate में, अब छोड़ने छाड़ने की बातें हो रही होंगी ना, इसीलिए ऐसा ही है ना भाई। Seven point eight eight seven eight. अब वोल्टेज रेगुलेशन ये क्लियर हो गया ना, short लाइन।
24.2। देखो मैं कह रहा हूं ना वोल्टेज रेगुलेशन हाई भी आ सकती है। हाँ ये लाइन थ्री फेज है सिंगल फेज, अभी तो बताया थ्री फेज मान लो, क्योंकि 10 मेगावाट का लोड है। तो बेटा अभी तो मैं मेजरमेंट करा ही रहा हूं, अभी तो एक ही सेशन कराया सात्विक पिछले संडे, आज होगा 4 बजे एक और सेशन, बोला तो है 5 सेशंस में मेजरमेंट पूरा कर लेंगे। हाँ कर सकते हो आरपीयू निकाल के, जरा ये देखो short transmission line का इंपिडेंस दिया है पर यूनिट में, full load leading power factor, तो कौन सी वोल्टेज रेगुलेशन पॉसिबल है बताइए। आईआरएमएस के लिए क्या इनिशिएटिव लाए यूट्यूब पे बताओ? सारा टेक्निकल तुम्हें यूट्यूब पे दे ही रखा है, तो मेंस के लिए जितना चाहिए सारा तो करा रखा है यूट्यूब पे। अब वो अलग बात है उसमें मैं फैंसी सा नाम चिपका के कि भैया आईआरएमएस का करा रहा हूं, बच्चे खुश हो जाएंगे, 10 दिन आएंगे, 11वें दिन फिर गायब। यूट्यूब पे ना बच्चा कंसिस्टेंट हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल सी चीज है। क्वेश्चन के सोल्यूशन लिखने से पहले एक रफ अप्रोच लिखा करें बेटा। एक ही अप्रोच से जब से 4 सवाल करा दिए, इसमें रफ अप्रोच क्या लिखूं बताओ? कुछ चीजें तो वर्बली भी समझोगे कि सारी चीजें लिखते रहें तो ऑडियो बंद कर देते हैं, सारी चीजें लिखता जाता हूं। जब मैं आपको बता रहा हूं जब लोड दे रखा हो तो सबसे पहला आपको काम क्या करना है, करंट निकालना है। करंट निकालने के बाद केवीएल लगाना है, वीएस आ गया, फिर वोल्टेज रेगुलेशन निकालना है। हर बार यही कर रहे हैं। अब यहां पे एक चीज देखिएगा, हमेशा हमको यह पता होता है at leading power factor voltage regulation is less than voltage regulation of unity power factor. Unity से तो कम ही आता है ना अगर ग्राफ भी देखें, ठीक है। तो यहां पे यूनिटी पावर फैक्टर का वोल्टेज रेगुलेशन क्या होगा बेटा? कैलकुलेटर गलत नहीं दे रहा होगा, तुमने गलत तरीके से कैलसी में डाला होगा। कैलकुलेटर जो होते हैं ना बेचारे, वो उनकी क्या गलती हो, तो मशीनें हैं। बहुत इजी होता है कैलकुलेटर को ब्लेम कर दो, बेचारा बोल भी नहीं सकता है ना। तो ये आ गया 7%। तो 7 से तो देखो कम ही आना चाहिए, ऐसा एक ही ऑप्शन है बी। यूनिटी पे जब 7 आ रहा है तो 7 से तो कम ही आना चाहिए ना, तो बी आएगा। अब आते हैं बेटा मीडियम लाइन में। देखो आपने short transmission line में क्या किया, आपने short transmission line के अंदर क्या किया, सबसे पहली चीज आपने की कि लाइन चार्जिंग करंट और लीकेज करंट इग्नोर कर दिया। अब यहां पे हम लाइन चार्जिंग करंट कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो यहां पे consider line charging current and ignore leakage current.
बात समझ में आ रही है? इग्नोर लीकेज करंट। अब बंधु अगर आप लाइन चार्जिंग करंट कंसीडर कर रहे हो, लीकेज करंट इग्नोर कर रहे हो, तो आपको कैपेसिटर दिखाना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? कैपेसिटर दिखाना पड़ेगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि कैपेसिटर कहां दिखाएं। तो पहला ऑप्शन होता है कि कैपेसिटर को दिखाया जाए कहां पे? रिसीविंग एंड पे। कहां पे दिखाया जाए? रिसीविंग एंड पे। तो ये जो कैपेसिटर है, क्योंकि ये शंट है, तो इसको इंपिडेंस की जगह एडमिटेंस बना देते हैं जे ओमेगा सी। क्या बना देते हैं? कैपेसिटेंस को हम एक एडमिटेंस बना देते हैं जे ओमेगा सी। तो अब आईसी जो होता है वो होता है वाई वी आर. इंपिडेंस से डिवाइड करो या फिर आप कह सकते हो एडमिटेंस से मल्टीप्लाई करें। अब आप अगर यहां सेंडिंग एंड का करंट देखें भाई, तो केसीएल से लिख सकते हो I R plus I C. पहले तो सीधे सीधे I R के बराबर हो गया था ना, तो Y V R plus I R. तो देखो I S की इक्वेशन तो मिली गई, लेकिन मुझे साथ साथ वी एस की इक्वेशन भी चाहिए। अब ये Z इंपिडेंस है आपकी बेटा, वी एस के लिए आप केवीएल लगाएंगे तो V S will be V R plus I S Z, V R plus Z Y V R plus I R. ठीक है, तो V R one plus Y Z plus I R Z. ठीक है, अब वी एस और I S दोनों की इक्वेशन आ गई, माने कि हमको मिल चुके हैं A B C D parameters. अगर आप ध्यान से देखें तो वी एस I S, तो यहां पे आपको A B C D parameter मिल गए ना। देखो वी आर के साथ one plus Y Z, Z Y one. अब अगर आप यहां पे देखें बेटा तो ए और डी तो इक्वल नहीं है, तो नॉट सिमेट्रिकल, यानी ये वाला मॉडल सिमेट्रिक तो नहीं है, जो कि देख के भी दिख रहा है यार, दोनों तरफ से मॉडल एक जैसा नहीं है तो सिमेट्रिक तो है नहीं। लेकिन A D minus B C one आ रहा है, यानी दिस इज रेसिप्रोकल। क्या है ये? रेसिप्रोकल। तो ये एक बहुत अच्छा मॉडल नहीं कहलाएगा भाई, क्योंकि प्रैक्टिकली लाइन आपकी सिमेट्रिक होती है और ये सर्किट सिमेट्रिक नहीं है। ठीक है, ये सिमेट्रिक नहीं है।
सुमित जी कह रहे हैं सर रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस के बीच में कैपेसिटेंस क्यों नहीं दिखा सकते? देखो एक रीजन तो सुमित उससे सर्किट सिमेट्रिक रहेगा नहीं, दूसरा रीजन क्या है, रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस वायर के अंदर ही होते हैं, दोनों में से सेम करंट फ्लो करता है, तो दोनों का हमेशा सीरीज में रहना जरूरी है। ऐसा नहीं हो सकता ना कि बीच में से करंट कैपेसिटर में डिवाइड हो गया, रेजिस्टेंस में अलग जा रहा है, इंडक्टेंस में अलग जा रहा है। जो करंट वायर में जा रहा है वही फ्लक्स भी पैदा कर रहा है, वही लॉसेस भी करा रहा है, तो आर और एल का करंट अलग-अलग कभी भी नहीं हो सकता। अब इसके अंदर हम बात करते हैं बेटा फेरेंटी इफेक्ट की। फेरेंटी इफेक्ट की बात क्या होती है कि आप अगर नो लोड कंडीशन या लाइट लोड कंडीशन में देखें, यानी कि लोड हटा दें या लोड बहुत छोटा लगाएँ, तो रिसीविंग एंड का वोल्टेज जो हमको मिलता है that is greater than the sending end voltage and that is said to be Ferranti effect. ऐसा क्यों होता है? This is due to the line charging current. Line charging current जो लाइन में फ्लो करता है वो वीएस से वीआर तक वोल्टेज ड्रॉप कराने की जगह वोल्टेज को इंक्रीज करा देता है। It acts as a leading power factor load. सोच के देखो, लीडिंग पावर फैक्टर आपने शॉर्ट लाइन में भी बोला, वोल्टेज रेगुलेशन नेगेटिव आता है, यानी वीआर वीएस से बड़ा आता है। अब लाइन के अंदर ही जो कैपेसिटर है उसका करंट तो लीडिंग पावर फैक्टर होगा, यानी ये भी एक तरह से लीडिंग पावर फैक्टर लोड की तरह बिहेव करेगा, यानी इसमें भी क्या मिलेगा, वीआर ग्रेटर देन वीएस। तो यहाँ पे अगर देखो आप फेजर डायग्राम देखो, अगर आप नो लोड लेके चल रहे हो, ध्यान से देखना, नो लोड पे जो आपने रिसीविंग एंड का वोल्टेज बनाया बेटा ये था वी आर जीरो, मैं नो लोड की बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आप क्या बनाओगे, आप एक आईसी करंट बनाओगे, आईसी करंट वोल्टेज से 90 डिग्री लीड करेगा, ठीक है, कैपेसिटर का करंट है ना, वोल्टेज से हमेशा 90 डिग्री लीड करता है। अब बेटा अगर I R zero हो चुका है, आप एक चीज पे दिमाग लगाना, तो आपको नहीं लगता I S जो I R plus I C था, I S खुद आई सी हो गया, I S खुद आई सी हो गया। अगर I S खुद आई सी हो गया तो आई सी इंटू जेड का ड्रॉप ऐड करना है, I C into Z. I C into Z का मतलब एक तो आई सी इंटू आर, एक तो आई सी इंटू आर, वो तो आई सी के सेम फेज में आएगा, और एक आई सी इंटू एक्स जो कि 90 डिग्री लीड करेगा। 90 डिग्री लीड करने का मतलब 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज आएगा, ये आ गया। अब यहाँ से जो वोल्टेज मिलेगी this will be your sending end voltage, समझे?
अब आपको क्लियर कट यहां पे नजर आ रहा होगा बेटा कि सेंडिंग एंड का जो मैग्नीट्यूड है that is less than no load receiving end voltage. ये आपका होता है फेरेंटी इफेक्ट। अब यहां पे मेरे बच्चों क्या होता है, एक चीज और आप समझेंगे। आपने अभी ये पता लगाया था कि नो लोड पे रिसीविंग एंड का जो वोल्टेज होता है that is mod V S by mod A. तो यहां पे पता है क्या होता है, प्रैक्टिकली ये जो ए का वैल्यू है ये वन या वन से छोटा होता है। Practically mod A is less than equal to one, therefore mod V R zero is greater than equal to mod V S. ठीक है, Short लाइन में ये वन था तो दोनों इक्वल आ रहे थे, बट प्रैक्टिकली जो ए की वैल्यू होगी वो वन या वन से छोटी ही होगी, it can never ever be greater than one. इसीलिए नो लोड की वोल्टेज सेंडिंग एंड से ज्यादा ही आएगी या उसके बराबर आ सकती है। That is Ferranti effect. Ferranti effect का नुकसान पता है क्या होता है कि मान लो किसी कारण से एक transmission line वर्किंग कंडीशन में थी, आपने उस पे से लोड डिस्कनेक्ट कर दिया। जैसे ही आप लोड डिस्कनेक्ट करोगे अचानक से रिसीविंग एंड का वोल्टेज बढ़ जाएगा। अगर अचानक से रिसीविंग एंड का वोल्टेज बढ़ता है, it can be dangerous to the insulation, it can be dangerous to the insulation. बेटा अगर कैपेसिटेंस इग्नोर ही कर दी तो फेरेंटी इफेक्ट कैसे आएगा? डी के खुद सोचो। Short लाइन में ए क्या था, वन था, तो V R zero V S के बराबर आ रहा था, बड़ा तो नहीं आ रहा था, बड़ा नहीं आ रहा था तो फेरेंटी इफेक्ट कैसे हुआ? और ध्यान से सुनना एक चीज यार, फेरेंटी इफेक्ट हर तरह की transmission line में होता है, कोई भी transmission line उठा लो फेरेंटी इफेक्ट इज देयर। लेकिन क्या होता है, Short लाइन के अंदर ये लाइन चार्जिंग करंट बहुत छोटा होने के कारण हम इग्नोर कर देते हैं, यानी हम नजरअंदाज कर रहे हैं। ऐसा मत सोचना कि मीडियम लाइन बेकार है, इसमें तो फेरेंटी इफेक्ट आता है, Short अच्छी है उसमें नहीं आता। बेटा Short मीडियम लॉन्ग सब के सब सिर्फ मन धड़ंत कहानियां हैं, लाइन तो लाइन होती है, इसको आप अप्रोक्सीमेट कर रहे हो, इसका मॉडल आप अपनी सुविधा अनुसार बना रहे हो। ऐसा नहीं है कि Short लाइन बेकार है, मीडियम अच्छी है, लॉन्ग अच्छी है। ये सब सिर्फ और सिर्फ क्या है, मॉडल्स हैं जो हमने अपने एनालिसिस के लिए बनाए। वायर तो सिर्फ क्या थी, एक वायर थी। लॉजिक समझ में आया? तो Ferranti effect is always present in line, but in short line it is ignored because line charging current is very small. अब आते हैं दूसरे मॉडल पे बेटा। दूसरा मॉडल कहता है अगर कैपेसिटर को हम सेंडिंग एंड पे लगा लें तब क्या? चलो जी ऐसा भी कर लेते हैं। अगर ऐसा करोगे बेटा तो ये जो Z है इसमें करंट जाएगा IR, तो आपने VS को लिखा V R plus I R Z. अब की बार ये जो कैपेसिटर है, ये जो इसका एडमिटेंस है, ये वी एस के पैरेलल लगा है, तो बेटा इसमें जो करंट जाएगा आई सी, आई सी जो जाएगा that you will say is Y V S, यानी Y V R plus Y Z I R, ये होगा Y V R plus Y Z I R. ठीक है भाई, कौन सा फेजर डायग्राम रिपीट कर दूं भाई, पीछे करके देख लो ना, वीडियो, वीडियो नेटवर्क इशू की वजह से मिस हो गया तो वीडियो पीछे कर लो, अब तो नेटवर्क आ रहा है। I S होता है I R plus I C, K C L लगा के देख लो, तो यानी ये आ जाएगा Y V R plus one plus Y Z I R. ठीक है, Y V R plus one plus Y Z I R. अब यहां पे भी आपको वी एस और I S की इक्वेशन मिल गई, तो आप कह सकते हो आपको मिल गया A B C D parameter. आपको बस इसको क्या करना है, एक मैट्रिक्स में डालना है। ठीक है भाई, अब यहां पे देखो I S जो है why we are और one plus Y Z I R और आई, वी एस जो है, सॉरी वी एस जो है V R Z I R Y V R. अब देखो यहां पे भी ए और डी तो बराबर नहीं है डायगोनल एलिमेंट, तो नॉट सिमेट्रिकल जो कि देख के भी नजर आ रहा है, लेकिन यहां पे भी पता है A D minus B C आपका वन आएगा, तो this is your reciprocal, this is your reciprocal. अब यहां पे अगर आप देखें बेटा ध्यान से तो आपको मैग्नीट्यूड ऑफ ए वन नजर आ रहा है, मैग्नीट्यूड ऑफ ए वन नजर आने से आप ये कह सकते हो मॉड वी आर जीरो जो कि होता है mod V S by mod A, it, it is mod V S. तो नो फेरेंटी इफेक्ट। अब खुश मत हो जाना, इसमें फेरेंटी इफेक्ट नहीं है, माने कि ये मॉडल बेकार है। जब लाइन में फेरेंटी इफेक्ट आता है और ये मॉडल, मॉडल कह रहा है कि नहीं आता है तो मॉडल बेकार हुआ। ठीक है, मॉडल बेकार हुआ ना, क्योंकि ये सच्चाई को छुपा रहा है, ये सच्चाई नहीं बता रहा है। बेटा रिएक्टर ही यूज किए जाते हैं फेरेंटी इफेक्ट लिमिट करने के लिए, लेकिन ये मैं वोल्टेज कंट्रोल के साथ डिस्कस करूंगा, मतलब नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेक्चर में।
ठीक है, अब आता है बेटा nominal T model. T model में हम क्या कहते हैं कि ये जो Z है इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो और इनके बीच में एक कैपेसिटर लगा दो। ये मॉडल आता कैसे है, इसके लिए transmission line को ना दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं। पहला हिस्सा जो आधी लेंथ वाला पहला हिस्सा होता है उसके लिए मॉडल यूज करते हैं रिसीविंग एंड सी मॉडल, और जो सेकंड हिस्सा होता है उसके लिए यूज करते हैं सेंडिंग एंड सी मॉडल। तो एक के रिसीविंग एंड पे सी आएगा, एक के सेंडिंग एंड पे सी आएगा, लेकिन C by two C by two, क्योंकि लेंथ आधी आधी है। Capacitance is proportional to length, C by two C by two. तो ये कितना बन गया सी, यहां पे कितना आ गया ये जेड बाई टू, ये भी कितना आ गया जेड बाई टू। शुभम कह रहे हैं मीडियम में नॉमिनल टी और लॉन्ग में इक्विवेलेंट टी होता है, ऐसा क्यों मुझे नहीं पता लॉन्ग में इक्विवेलेंट टी होता है, क्योंकि अब तक तो मैं वहां पे पहुंचा ही नहीं हूं। ठीक है, ये समझ आया हमने क्या किया, लाइन को दो हिस्सों में डिवाइड किया, L by two L by two. तो पहले हिस्से का इंपिडेंस भी हुआ जेड बाई टू, कैपेसिटेंस हुआ सी बाई टू, दूसरे का सेंडिंग एंड सी मॉडल बनाया, उसका भी कैपेसिटेंस सी बाई टू और यहां पे इंपिडेंस जेड बाई टू। अब सी बाई टू और सी बाई टू पैरेलल में अगर आ गए तो ये क्या हो गया, सी हो गया। ये क्या हो गया, सी हो गया। अब इसके पैरामीटर मुझे चाहिए, तो देखो यहां पे मैंने वोल्टेज लिख रखी है V1, तो मैं अगर केवीएल लगाता हूं तो V1 होगा VR plus IR Z by two. ठीक है, इससे IC जो लिखोगे आप that will be Y V1। ठीक है, अब आप IS लिख सकते हो IR plus IC, IR plus Y VR plus IR Z by two. अब इसमें अगर आप लिखोगे तो ये आ गया Y VR plus IR one plus Y Z by two. ठीक है, ये हो गया भाई। अंकुर के डाउट तो अलग लेवल पे रहते हैं। टी पैरामीटर और टी मॉडल में क्या फर्क है? टी मॉडल माने सर्किट की शेप टी है, टी पैरामीटर जो ये निकाल रहे हो एबीसीडी, इनको ही टी पैरामीटर कहते हैं। ठीक है भाई। सिद्दीकी भाई साहब कहाँ अंडरग्राउंड हो गए थे क्या कि आज जागे हो कि तीसरी क्लास चल रही है? सर आपने जीएमडी जीएमआर बताया है कि नहीं? मैं तो सोता रह गया तीन दिन से, ऐसा है क्या? अब आप वीएस को क्या लिखोगे, V1 plus I S into Z by two. इसमें जब I S की और V1 की वैल्यू डालोगे ना तो ये कितना आता है, this comes out as one plus Y Z by two V R plus Z one plus Y Z by four I R. तो यहां पे देखो A B C D parameter जो आते हैं V S I S one plus Y Z by two, ये हुआ। अब यहां पे खासियत ये देखो बेटा, ए और डी बराबर हैं, यानी सिमेट्रिक है आपका मॉडल, और A D minus B C भी वन आता है, तो ये रेसिप्रोकल भी है, ठीक है। तो ये बढ़िया मॉडल है। और पता है यहां पे ए आपको दिख रहा होगा one plus Y Z by two, तो आप सोचोगे ए वन से बड़ा आएगा, लेकिन एक्चुअली ए वन से छोटा आता है, क्योंकि वाई और जेड दोनों में जे है ना, जे इंटू जे माइनस हो जाता है, तो A is less than one, जिसका मतलब mod of V R zero is greater than mod of V S, therefore Ferranti effect. तो यहां ना आपको फेरेंटी इफेक्ट देखने मिलता है। बात चमक गई। तो ये मॉडल इस मामले में भी एक्यूरेट है, फेरेंटी इफेक्ट बता रहा है। अब ऐसे ही होता है पाई मॉडल। पाई मॉडल में भी क्या करते हैं, लाइन को दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं। फर्क क्या करते हैं कि जो पहला हिस्सा है उसका सेंडिंग एंड सी मॉडल बनाते हैं और दूसरे वाले का रिसीविंग एंड सी मॉडल। तो यहां पे क्या होता है, कैपेसिटर दो हिस्सों में बट जाता है, Y by two, Y by two, impedance पूरी की पूरी एक साथ आ जाती है, that is R J omega L, ठीक है। तो सीरीज इंपीडेंस एक साथ आ जाती है, शंट कैपेसिटेंस आपकी हाफ हाफ दोनों जगह डिवाइड हो जाती है। ये सर्किट का शेप पाई का है, इसीलिए इसे बोलते हैं पाई मॉडल। तो यहां पे मैं डायरेक्टली पैरामीटर लिख रहा हूं, मैं आपको इसको याद रखने का जुगाड़ भी बताऊंगा। आपको ना टी और पाई के पैरामीटर याद रहने चाहिए एक्चुअली। तो देखो one plus Y Z by two, यहां पे Z Y one plus Y Z by four और one plus Y Z by two. तो देख रहे हो ना पैरामीटर थोड़े कॉम्प्लिकेटेड हो गए, शॉर्ट लाइन के कितने आसान थे। तो यही तो है, जितना एक्यूरेट मॉडल बनाओगे, जितनी प्रैक्टिकल चीजें कंसीडर करोगे, उसमें उतनी ही कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जाएगी। आपको बेटा यहां पे ये याद रहना चाहिए, ए और डी दोनों ही आते हैं one plus Y Z by two, चाहे आप टी मॉडल लो चाहे आप पाई मॉडल लो, ए और डी दोनों बराबर आते हैं one plus Y Z by two. अब बी में जेड आना चाहिए और सी में वाई आना चाहिए। आप ये देखो जो पाई मॉडल है इसके अंदर आपने वाई को दो में डिवाइड किया है, तो आप वाई के साथ लिखिए one plus Y Z by four, और आपने टी मॉडल में Z को दो हिस्सों में डिवाइड किया था, तो Z को आपने के Z के साथ क्या लिखा था, one plus Y Z by four. अगर आप Y को दो हिस्सों में डिवाइड कर रहे हो, Y के साथ आ रहा है one plus Y Z by four. अगर Z को दो हिस्सों में डिवाइड करो, Z के साथ आ रहा है one plus Y Z by four. ये कैपेसिटेंस Y क्यों लिखा है बेटा, कैपेसिटेंस का एडमिटेंस बना दिया है ना, Y जो होता है that is J omega C. मैं तो तुम लोगों के पता है सही बताऊं डाउट से भी हैरान रह जाता हूं कि gate से 50 डेज पहले ये हालत है। ये जो है A one plus Y Z by two, this is less than one, जिसका मतलब mod V R zero is greater than mod V S, Ferranti effect. ठीक है, अब यहां पे देखो दोनों नेटवर्क जो है ना एक दूसरे से जो बनाए जा सकते हैं वो नेटवर्क कहलाते हैं इक्विवेलेंट नेटवर्क। ठीक है, कॉल्ड एज इक्विवेलेंट नेटवर्क। तो जो नेटवर्क एक दूसरे से बनाए जा सकते हैं ना उनके एबीसीडी पैरामीटर हमेशा सेम होते हैं। क्या होता है? एबीसीडी सेम होता है। यहां टी और पाई में एक फर्क है one plus Y Z by four का, करेक्ट ना? One plus Y Z by four की पोजीशन में फर्क है, यानी कि टी और पाई के पैरामीटर अलग अलग हैं, तो ये दोनों नेटवर्क एक दूसरे से नहीं बनाए जा सकते with the help of star delta transformation. अगर आप सोचो टी वाला स्टार है, पाई वाला डेल्टा है, मैं एक मॉडल से दूसरा मॉडल बना लूं, ऐसा इंपॉसिबल है because they do not have the same parameter. दूसरी बात बेटा, ए का वैल्यू जितना स्मॉल होगा उतना ही ज्यादा वी आर जीरो का वैल्यू आएगा as compare to V S, और आप कहोगे यहां पे फेरेंटी इफेक्ट ज्यादा है। अगर वी आर जीरो बढ़ता गया ना as compare to V S, तो आप कहोगे इसमें फेरेंटी इफेक्ट ज्यादा है। ठीक है, तो नॉमिनल टी और नॉमिनल पाई में ए का वैल्यू सेम है तो उनका फेरेंटी इफेक्ट बराबर है, लेकिन रिसीविंग एंड सी मॉडल का ए सबसे छोटा होता है तो उसमें फेरेंटी इफेक्ट सबसे ज्यादा होता है। गौतम बेटा वो तो सर्किट सॉल्व करके निकालनी पड़ेगी ना, एफिशिएंसी सर्किट सॉल्व करके निकालनी पड़ेगी, दो हिस्सों में लॉसेज निकालने पड़ेंगे। यहां पे I R square into R by two, यहां पे I S square into R by two, loss आ गया, फिर एफिशिएंसी आएगी। एफिशिएंसी का कोई डायरेक्ट फॉर्मूला थोड़ी है हमारे पास। चलो ये देखना जरा, the capacitive reactance of 100 kilometre length is 1000 ohm, what is the capacitive reactance for 200 kilometre? करो जरा, फिर थोड़ा सा लॉन्ग लाइन भी मैं आपको बता देता हूं। शुभम कह रहे हैं सी, सी देखो ये जो कैपेसिटेंस होती है नैनो फैरेड पर किलोमीटर में आती है ना, पर किलोमीटर के कारण it is proportional to length. Reactance होती है वन बाय जे ओमेगा सी, इसीलिए it is inversely proportional to length. तो अब जब आप X C two by X C one निकालते हैं तो this comes out as L one by L two, यानी हंड्रेड बाय टू हंड्रेड। तो यहां से एक्स सी टू जो आएगा that is thousand into hundred by two hundred, तो दैट विल बी फाइव हंड्रेड ओम। ठीक है, फाइव हंड्रेड ओम। हाँ, पाई मॉडल प्रेफर किया जाता है भाई, ये भी आप कह सकते हो। Pi model is preferred over T model. इसका लॉजिक क्या है बताओगे, क्यों इसको प्रेफर किया जाता है? Is preferred over T model as it has lesser number of nodes. ठीक है भाई, इसमें नोड कम होती हैं, इसीलिए इसको प्रेफर करते हैं। चलो अगला देखो जरा। नहीं, वोल्टेज रेगुलेशन बेहतर होगा ना बेटा, क्योंकि लाइन चार्जिंग करंट जो है आपके लोड का जो रिएक्टिव पार्ट होगा, मतलब लोड तो इंडक्टिव होगा आपका, लैगिंग होगा, लाइन चार्जिंग करंट उसकी रिएक्टिव पावर को कैंसिल कर देगा, जिससे कि transmission line में फ्लो होने वाला करंट कम हो जाएगा। नहीं तो ऐसे सोच लो, जो रिसीविंग एंड करंट है वो लैगिंग है, उसको लीडिंग करंट कहीं ना कहीं काटेगा, जिससे transmission line का टोटल करंट कम होगा, टोटल करंट कम होगा, वोल्टेज ड्रॉप कम होगा, वोल्टेज रेगुलेशन भी कम होगा। हम्म, करो जरा इसको भाई। सात्विक कह रहे हैं ए, देखें, देखो पहले y देखें, अगर y होता है j ओमेगा c, ठीक है, तो j ओमेगा 50 हर्ट्ज के अनुसार 100 पाई आएगा, C है point zero three by pi microfarad पर किलोमीटर, और लेंथ आपको दी है कितने किलोमीटर, 100 किलोमीटर। तो देखो पाई से पाई कटा, 10 की पावर 4, 3 इंटू टेन की पावर माइनस एट, लेकिन ईच एंड पे पाई मॉडल में ईच एंड पे कितना आता है, वाई बाई टू आता है ना, तो 1.5 इंटू टेन की पावर माइनस फोर एंगल 90 डिग्री सीमेंस। ठीक है, तो answer will be A. Easy है, ए, बहुत बढ़िया। अगला देखिए जरा, आज 66 KV 150 kilometre long three phase line having each conductor, B दे रखा है एक्सएल। मेरे हिसाब से इसको स्किप कर दो क्योंकि ये अननेसेसरी लेंदी क्वेश्चन है। अभी gate पॉइंट ऑफ व्यू से दिस इज नॉट इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपको ना यहाँ पे एबीसीडी पैरामीटर निकालने पड़ेंगे, फिर V S equal to A V R plus B I R करोगे, ए और बी कॉम्प्लेक्स नंबर होंगे तो काफी सारी कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन हो जाएंगी, उतना gate में नहीं आएगा, निश्चिंत रहिए। अगला देखें जरा, ये भी सिमिलर ही है, इसको भी स्किप कर दो, है ना। ज्यादा कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन वाले सवाल ना gate में आएंगे नहीं, because they can not be done via virtual calculator. बस यहां पे पता है एक खासियत है, एक खासियत क्या है, transmission line की स्पेसिंग और transmission line का डायमीटर दे रखा है, तो आपको इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस निकालनी पड़ेगी, वो डायरेक्टली गिवन नहीं है। ठीक है भाई अनिकेत, देखो मैं तो ये रिकमेंड करूंगा अगर पहली बार power system पढ़ते हो बेटा तो डिटेल में पढ़ो, जल्दबाजी किस चीज की है। और अगर gate 2023 देने वाले हो अब तक power system नहीं पढ़ा, तो अब अगर power system करने बैठोगे तो वेस्ट ऑफ टाइम ही है, इससे बढ़िया है जो पढ़ चुके हो उसको करो। अब देखो लॉन्ग लाइन का जो एनालिसिस होता है ये सबसे एग्जैक्ट एनालिसिस होता है, क्योंकि यहां पे ना किसी प्रकार का कोई अप्रोक्सीमेशन नहीं करते, ना तो लाइन चार्जिंग करंट इग्नोर करते हैं, ना ही लीकेज करंट इग्नोर करते हैं, ना ही लंपिंग इग्नोर करते हैं, सॉरी लंपिंग करते हैं। यहां पे हम यूज करते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड मॉडल, यानी हम ये मान के चलते हैं transmission line के हर पैरामीटर पूरी लाइन के अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड है। बेटा लेंदी सवाल तो gate में आ सकते हैं, लेकिन जिनमें बहुत ज्यादा कैलकुलेशन है, जिनमें बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स नंबर है, फेजर इक्वेशन है, वो नहीं आता है। ठीक है, ऐसा नहीं कि लेंदी सवाल नहीं आ सकता, लेंदी आ सकता है लेकिन डुएबल भी तो हो। ठीक है, तो बेटा यूपीएससी के चैनल पे जाके देख लो ना जीएस का कोर्स, यूपीएससी का जीएस और आईआरएमएस का जीएस सेम है। Unacademy यूपीएससी जाओ, वहां जाके देख लो। तुम अजीब गधे हो भाई शाश्वत। ESE प्रीलिम्स में 3 घंटे में 150 सवाल होते हैं, वहां सवाल लंबा आ जाएगा एज कंपेयर टू gate, जहां 3 घंटे में 65 क्वेश्चन होते हैं। गजब सवाल है। हाँ जी, तो हम लोग देखो यहां पे क्या करते हैं, transmission line का एक छोटा सा हिस्सा कंसीडर करते हैं, छोटा सा हिस्सा, ठीक है जी, डेल्टा एक्स, और हम इस हिस्से को लंप करते हैं। ठीक है, lump uh lump this small section. मतलब कि पूरी लाइन को लंप नहीं कर रहे हैं, पूरी लाइन को छोटे छोटे इनफाइनाइट नंबर ऑफ सेक्शंस में हमने डिवाइड किया है और हर सेक्शन का एक एक मॉडल बना रहे हैं, हर सेक्शन को हम लोग लंप कर रहे हैं। बात समझ में आई? Line is divided into infinite number of small section. ठीक है भाई, तो छोटे छोटे इनफाइनाइट नंबर ऑफ सेक्शंस में डिवाइड कर देते हैं। अब यहां पे देखो उस छोटे से सेक्शन को कैसे मॉडल करते हैं। डेल्टा एक्स लेंथ का जो इंपिडेंस आता है that is Z delta X, और डेल्टा एक्स लेंथ का जो छोटा सा एडमिटेंस आता है that is Y delta X. तो impedance is <clears throat> Z delta X and admittance is Y delta X. अब यहां पे देखो जो पूरा डेरिवेशन कर लेते हैं, मैं डेरिवेशन नहीं करा रहा हूं, लेकिन यहां पे वोल्टेज जो आता है ना वो डिस्टेंस का फंक्शन आता है, यानी हर पॉइंट पे अलग-अलग वोल्टेज आपको मिलने वाला है। तो x डिस्टेंस पे कितना आता है, cos hyperbolic gamma x plus I R Z C sine hyperbolic gamma x. और करंट भी हर पॉइंट पे अलग-अलग आता है भाई, I R cos hyperbolic gamma x, ये जेड सी वही है कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस जो अभी पीछे देख के आए हो, V R by Z C sine hyperbolic gamma x. तो ये क्या है बेटा, voltage and current at distance x from the receiving end. Distance कहां से मेजर कर रहे हो, रिसीविंग एंड से, at distance x from receiving end. अगर आप बेटा सेंडिंग एंड की बात करेंगे, आप अगर किसकी बात करेंगे, सेंडिंग एंड की, तो आपको x को रखना पड़ेगा L, ठीक है, x को रखना पड़ेगा L, क्योंकि एट लेंथ आपको क्या मिलेगा, सेंडिंग एंड। तो इससे ना हमारे पास VS और IS की इक्वेशन आ जाती है। तो यहां से VS कितना आता है, देखिए VR cos h gamma L plus IR cos ZC sin h gamma L ठीक है। फिर IS होता है I R cos H gamma L. अभी मैं आपको ये सारी चीजें बताऊंगा, गामा जेड सी सारी चीजें अभी, लेकिन आपको ये तो समझ आना चाहिए ना I R और we are क्या है, रिसीविंग एंड का करंट और वोल्टेज। यहां पे बेटा ये जो एडमिटेंस है ना, स्मॉल एडमिटेंस वाई, ये है G plus J omega C. Lower case letter इसलिए यूज कर रहा हूं, पर यूनिट लेंथ में है। और स्मॉल z जो है R plus J omega L कह दो इसको, ओम पर किलोमीटर। ये L और लेंथ को बराबर मत मान लेना, वो वाला L क्या है, लेंथ है, ये L क्या है, this is inductance per kilometre, ठीक है, ये रेजिस्टेंस पर किलोमीटर। ऐसे ये स्मॉल c क्या है, कैपेसिटेंस पर किलोमीटर। स्मॉल g क्या है, कंडक्टेंस, जो लीकेज करंट बताता है। अब यहां पे देखो इस इक्वेशन के अंदर बेटा दो टर्म्स आ रही हैं, ZC और गामा। गामा होता है ना आपका प्रोपोगेशन कांस्टेंट, क्या होता है, प्रोपोगेशन कांस्टेंट। ये गामा की जो वैल्यू होती है that is root Y into Z root G plus J omega C R plus J omega L. क्योंकि दो कॉम्प्लेक्स नंबर का स्क्वायर रूट है बेटा, तो ये खुद भी कॉम्प्लेक्स आता है। This comes out as alpha plus J beta. यहां पे अल्फा कहलाता है एटेन्यूएशन कांस्टेंट, एटेन्यूएशन कांस्टेंट यानी it is related to losses in transmission line. जब भी कोई वेव आपकी चलेगी तो धीरे-धीरे उस वेव का एम्पलीट्यूड कम होते जाएगा ड्यू टू लॉसेस, और उसको रिप्रेजेंट करता है अल्फा। यहां पे बीटा कहलाता है बेटा फेज कांस्टेंट। क्या कहलाता है, फेज कांस्टेंट। ये जो है ना, ये एक्चुअली वेव चलाने के लिए जिम्मेदार है, मतलब अल्फा नहीं भी होगा ना तो भी वेव चलेगी बीटा के कारण, लेकिन बीटा नहीं होगा तो अल्फा किसी काम का नहीं। तो बीटा की जो यूनिट होती है वो होती है रेडियन पर किलोमीटर, और अल्फा की जो यूनिट होती है that is neper per kilometre. Neper एक साइंटिस्ट है, N E P E R, तो नेपर पर किलोमीटर, ठीक है। हाँ, आज मेजरमेंट का क्लास होगा 4 बजे। अब दूसरी टर्म है बेटा कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस।
कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस ये क्या होता है बेटा? This is the impedance offered to travelling wave in a transmission line. जब एक transmission line में वेव प्रपोगेट करती है तो उसको कितना इंपिडेंस मिलता है, यानी उसके वोल्टेज और करंट का क्या रेशो होता है, that is your characteristic impedance. ठीक है, इसकी जो वैल्यू आती है वो आती है अंडर रूट में Z बाय वाई, यानी R plus J omega L divided by G plus J omega C. Unit तो इसकी सिंपली ओम्स ही होती है। और ये जो है ना, ये इंडिपेंडेंट ऑफ लेंथ होती है, क्योंकि आप अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में लेंथ मल्टीप्लाई कर दो तो कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा। तो आप 100 किलोमीटर लाइन की लें या 200 किलोमीटर लाइन की लें, आपका ZC हमेशा सेम रहेगा as long as construction same हो। ठीक है, as long as construction same हो, यानी लाइन का डायमीटर सेम रहे, दो लाइंस के बीच की स्पेसिंग सेम रहे। ठीक है, तो बेटा अगर आप डिस्टेंसिंग और आप रेडियस सेम रखते हो, ठीक है, डिस्टेंसिंग और रेडियस सेम रखते हो तो आपका ZC सेम रहेगा। ठीक है, remain same as long as radius and distancing is same. समझ में आ रही है बात? रेडियस और डिस्टेंसिंग जब तक सेम होगी तब तक आपका ZC सेम आएगा। क्लियर है ना? ये दोनों चीजें क्लियर हो गई। प्रतीक बेटा, जिस साल में तुम्हारी तैयारी सबसे बढ़िया हो जाए उस साल मुझे बता देना, उस साल मैं जरूर दे दूँगा एग्जाम। ठीक है, और अब आप इस चैनल से ब्लॉक हो जाओगे अगर ये कमेंट दोबारा आया। थैंक यू सुसोवन। चलो अब वेव नेचर की अगर बात करें, बट उससे पहले ना मैं एक चीज और लिखवा दूँ बेटा, क्योंकि आपने वीएस और आईएस निकाल ही लिया है। अभी आपने बोला ना वीएस क्या है, वीआर कॉस हाइपरबॉलिक। ठीक है, कैलकुलेटर में हाइपरबॉलिक फंक्शन होता है, ये वही है, मैं लिख देता हूं कॉस हाइपरबॉलिक वगैरह भी क्या होता है। तो यहां पे आपने एक चीज नोटिस की, यहां पे आपको ना हर पॉइंट का वोल्टेज और करंट मिल सकता है। Short और मीडियम लाइन के अंदर आपने लंपिंग कर दी थी तो आपको ना बस सेंडिंग और रिसीविंग एंड ही पता चल रहे थे, आपको हर पॉइंट नहीं मिल सकता था। ठीक है, आप अलग-अलग डिस्टेंस पे नहीं निकाल सकते थे। You could only talk about the sending end and the receiving end.
तो देखो ये पैरामीटर आते हैं, ये सिमेट्रिक भी हैं और रेसिप्रोकल भी हैं, ठीक है, ये सिमेट्रिक और रेसिप्रोकल दोनों हैं। अब ये जो हाइपरबॉलिक फंक्शन होता है ना बेटा, ये एक्सपोनेंशियल से आता है। एक्चुअली क्या होता है, cos h x is e to the power x और साइन एच एक्स गामा नहीं एच एक्स, ये होता है। लेकिन क्योंकि पता है गामा कॉम्प्लेक्स है ना, तो ये डायरेक्टली हाइपरबॉलिक आपके कैलकुलेटर से, ठीक है, कैलकुलेटर से नहीं निकल पाएँगे। ये बात क्लियर हो गया। डिस्टेंसिंग मतलब कि दो लाइंस के बीच का गैप, जैसे ए बी का, बी सी का, सी सी का, सी ए का, ये gap. Characteristic lumped impedance medium offer कर रहा है ट्रैवलिंग वेव को, अगर मीडियम चेंज करें तो हाँ, मीडियम माने अगर आप लाइन चेंज कर दोगे ना, कोई और transmission line लगा दोगे या यूजी केबल लगा दोगे, तो बेटा वहाँ पे आप लोगों का जेडसी भी बदल जाएगा। सर एम साइन में टू जे होगा, वो साइन एक्स, साइन एक्स में होता है, हाइपरबॉलिक में नहीं, साइन में होता है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। हाँ जी, अब वेव नेचर की अगर बात करते हैं, देखो वेव के लिए ना दो चीजें चाहिए होती हैं। वेव के लिए चाहिए होता है स्पेस और टाइम वेरिएशन। क्या चाहिए होता है? Space and time variation. अब आपने ये देखा बेटा कि आपका जो वोल्टेज और करंट है, जो आपका वोल्टेज एंड करंट है वो तो डिस्टेंस पे तो डिपेंड कर ही रहा है, समझिएगा बात को, डिस्टेंस पे तो डिपेंड कर ही रहा है, प्लस ये वेवफॉर्म्स जो हैं आपकी एसी है ना, तो टाइम पे भी तो डिपेंड कर रही होंगी, साइन ओमेगा टी या कॉस ओमेगा टी। तो इस कारण से क्या होता है, यहाँ पे स्पेस और टाइम दोनों वेरिएशन मिल जाते हैं। क्या होता है आपको, स्पेस और टाइम दोनों वेरिएशन आपको मिल जाते हैं, जिस कारण से इसके अंदर वोल्टेज और करंट वेव की तरह बिहेव करते हैं, ठीक है। तो V and I are function of x and sinusoidally depend on time तो इसीलिए पता है इनका क्या है, वेव नेचर होता है। बट मैं बहुत ज्यादा घुस के ना वेव नेचर डिराइव नहीं कर रहा हूं क्योंकि वो अभी के लिए जरूरी नहीं है। Therefore voltage and current behave as wave. Wave का बेसिक मतलब क्या होता है ना बेटा, वेव एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है जो कि एनर्जी कैरी करती है अक्रॉस स्पेस एंड टाइम। तो वही चीज वोल्टेज और करंट करेंगे, दे विल कैरी एनर्जी। अब यहां पे अल्फा क्या करता है, अल्फा आपका ना attenuates wave amplitude while travelling, ठीक है। तो जब वेव लाइन में ट्रैवल करती है ना तो उसके एम्पलीट्यूड को घटाता है अल्फा। बीटा क्या करता है बेटा, बीटा है मोशन ऑफ वेव के लिए जिम्मेदार। तो वेव के साथ देखो कुछ चीजें जुड़ी होती हैं जैसे वेवलेंथ। <clears throat> वेव की बात कर रहे हो तो वेवलेंथ की बात तो करोगे। वेवलेंथ क्या होता है, कितने डिस्टेंस के बाद आपकी वेव रिपीट करती है, तो that is 2 pi by beta, ये किलोमीटर में आ जाएगा। वेलोसिटी v ये होगी c by lambda, kilometre per second, ठीक है। Sorry, velocity c by lambda नहीं, lambda into F, kilometre per second. ये अप्रोक्सीमेटली सी के बराबर आती है, स्पीड ऑफ लाइट के, ठीक है। फेजर में ही रखोगे, मैंने बताया तो, और वैसे भी एबीसीडी फेजर नहीं होते, ये कॉम्प्लेक्स नंबर होते हैं। फेजर और कॉम्प्लेक्स नंबर में फर्क है। फेजर होती हैं साइनोसोइडल क्वांटिटीज, जो quantities sine omega t cos omega t होती हैं, दे आर फेजर। हर कॉम्प्लेक्स नंबर फेजर नहीं होता। 2 plus 3 iota is just a complex number, it's not a phasor. Phasor सिर्फ वोल्टेज और करंट होते हैं, और कोई चीज फेजर नहीं होती है, ठीक है भाई। अब इक्विवेलेंट नेटवर्क की अगर बात करें तो देखो हमारे पास transmission line के एबीसीडी पैरामीटर हैं, बट कोई सर्किट नहीं है। लॉन्ग लाइन का मैंने कोई सर्किट नहीं बनाया अब तक। अगर आप देखो मैंने जो Short और मीडियम पढ़े तो मैंने पहले सर्किट बनाया, उस सर्किट को एनालाइज करके क्या निकाला, एबीसीडी पैरामीटर। लेकिन अब मैं क्या कहता हूं कि मेरे पास एबीसीडी पैरामीटर तो आ गए डिफरेंशियल इक्वेशन बना के सॉल्व करके, लेकिन मुझे यह जानना है कि अगर इसे मैं सर्किट की तरह शो करता तो सर्किट कैसा दिखता, दैट इज इक्विवेलेंट नेटवर्क। तो इक्विवेलेंट नेटवर्क क्या है बेटा, एक हाइपोथेटिकल सर्किट है which gives you the same ABCD parameter as we have derived for the long line. तो इक्विवेलेंट सर्किट क्या है, हाइपोथेटिकल नेटवर्क। तो इक्विवेलेंट और नॉमिनल में फर्क समझिए। Hypothetical network that gives same parameters As a long transmission line. आप लॉजिक को समझो बेटा कि आपने Short और मीडियम में फिजिकली सोच के सर्किट बनाया था कि कैपेसिटर को कहां लगाना है, कैपेसिटर को इग्नोर करना है। यहां पे ऐसा कुछ नहीं है, यहां मेरे पास पैरामीटर है, बस मैं उस पैरामीटर के बराबर एक सर्किट बनाना चाहता हूं। तो जैसे एक होता है बेटा equivalent pi model. Equivalent pi model में यहां पे ये जो वाई डैश और जेड डैश हैं, these are hypothetical parameters. ये ऐसे पैरामीटर हैं जो कि ABCD को सेटिस्फाई करा दें फॉर अ लॉन्ग लाइन, यानी इधर से जो ABCD निकालूं वही लॉन्ग लाइन के भी आने चाहिए। ठीक है, तो इधर के ABCD पाई मॉडल के आप जानते हो ना कैसे निकलते हैं, one plus Y dash Z dash by two, Z dash, one plus Y dash Z dash by four और फिर one plus Y dash Z dash by two, ये होता है। और इसको किसके बराबर करना है बेटा, इसको बराबर करना है कॉस एच गामा एल के, Z C sine H gamma L के। मतलब वाई डैश और जेड डैश चूज ही ऐसे करने हैं कि ये पैरामीटर सेटिस्फाई हो जाएं। बात चमक रही है? अब अगर आप दोनों मैट्रिक्स कंपेयर करोगे ना, तो बी वाला पैरामीटर कंपेयर करते ही मुझे मिल जाता है जेड डैश है Z C sine H gamma L, और फिर आप ए या डी वाले को कंपेयर करके वाई डैश बाई टू भी निकाल सकते हो, that is cos H gamma L minus one by Z C sine H gamma L, ऐसे। ठीक है, तो आप इस टाइप से कंपेयर कर सकते हो। पहले बी वाले को कंपेयर कर लेना, फिर ए या फिर डी को। ऐसे ही चाहो तो टी में आ सकते हो, टी में भी फंडा सेम है कि भाई मुझको जो है ना सेम पैरामीटर चाहिए लॉन्ग लाइन वाले, किससे चाहिए, लेकिन यही चीज, यही चीज मुझको चाहिए इस टी सर्किट से। किससे चाहिए? इस टी सर्किट से। बात को समझेंगे। तो जैसे पहले में आपने सी, बी को कंपेयर किया था ना, इस बार आप सी को कंपेयर कर लेना, क्योंकि सी में सीधे सीधे वाई डैश दिख रहा है ना, कंपैरिजन आसान हो जाएगा। अच्छा एक चीज और आप सोचो बेटा, ये जो इक्विवेलेंट टी और इक्विवेलेंट पाई हैं, इन दोनों के पैरामीटर तो सेम है। कौन से पैरामीटर हैं? लॉन्ग लाइन वाले पैरामीटर हैं। अगर इन दोनों के पैरामीटर सेम है लॉन्ग लाइन वाले के बराबर, सेम पैरामीटर का मतलब होता है both circuit are identical, that means they can be obtained from each other. ठीक है, they can be obtained from each other. Nominal लिखा गया है क्या?
इक्विवेलेंट, ठीक है, पिछले में तो सही था ना, हाँ। तो यहाँ पे आपका अगर आप C को कंपेयर करोगे तो Y डैश आ गया one by Z C sine H gamma L, और यहाँ पे Z डैश बाय टू आ जाएगा Z C cos H gamma L minus one. तो जैसे मैंने बताया था ना, नॉमिनल टी और पाई ऐसे होते हैं जिनको आप एक दूसरे से नहीं बना सकते, लेकिन इक्विवेलेंट टी और पाई एक दूसरे से बन सकते हैं by means of star delta transformation. अब अप्रोक्सीमेट एबीसीडी में हम क्या करते हैं, जो कॉस हाइपरबॉलिक और साइन हाइपरबॉलिक है इनकी टेलर सीरीज को अप्रोक्सीमेट कर देते हैं बेटा, जिससे ना आपके पास ए और डी की वैल्यू आती है वही जो नॉमिनल में आ रही थी, ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, ठीक है। और बी की जो वैल्यू आती है दैट इज जेड इंटू, ये सिर्फ मैथमेटिकल अप्रोक्सीमेशन है, यानी अगर कभी आपको लॉन्ग लाइन का सवाल आ जाए, क्योंकि एग्जैक्ट जो पैरामीटर्स हैं वो काफी कॉम्प्लिकेटेड है, वहाँ हाइपरबॉलिक फंक्शन है, तो आप अप्रोक्सीमेट का यूज कर सकते हो। यहाँ पे y and z, y is admittance of entire transmission line. Logic समझ रहे हो? हाइपरबॉलिक से अगर बचना चाहते हो लॉन्ग लाइन के क्वेश्चन में तो आप यहाँ पे अप्रोक्सीमेट यूज कर सकते हो। ये टेलर सीरीज से निकाले गए हैं। Z क्या है? Z है impedance of entire transmission line, ये भी लंप्ड है। लॉजिक क्लियर हुआ? तो इससे मेहनत बच जाती है ना यार, हाइपरबॉलिक में पढ़ना ही नहीं है, कॉस हाइपरबॉलिक साइन हाइपरबॉलिक ये यूज कर सकते हो। पर यूनिट की अगर बात करें तो आप ये देखिए, ए वाला जो पैरामीटर आ रहा है ना one plus Y Z by two, ये यूनिट लेस है बेटा, ये यूनिट लेस है, तो इसीलिए ए पर यूनिट जो है ना ए के बराबर ही आता है। बी जो आपके पास आ रहा है Z into one plus Y Z by six, इसकी यूनिट होती है ओम्स, इसीलिए बी को अगर पर यूनिट में लाना है, किसी क्वेश्चन को पीयू में सॉल्व करना है, पीयू का मतलब होता है यूनिट कैंसिल करना ना, तो जेड बेस से डिवाइड करते हैं। सी आपके पास आ रहा है Y one plus Y Z by six, इसकी यूनिट है मो या फिर सीमंस, तो सी पर यूनिट होता है C multiplied by Z base.
और डी आपके पास आ रहा है बेटा one plus Y Z by two, D भी यूनिटलेस होता है। ये तो जनरली नेटवर्क के हिसाब से ये बेटा, नेटवर्क में ए और डी यूनिटलेस होते हैं, बी होता है ओम, सी होता है एडमिटेंस, तो इसीलिए तो जब पर यूनिट में कन्वर्ट करो तो किसको करना है, बी और सी को, ए और डी पर यूनिट में भी उतने ही रहते हैं। कॉम्प्लेक्स रिप्रेजेंटेशन लास्ट चीज क्या होता है, देखो जो ए होता है ना, ए कॉम्प्लेक्स नंबर है, उसको लिखते हैं मॉड ए एंगल अल्फा। ये जो मॉड ए होता है बेटा ये लेस देन इक्वल टू वन होता है, और अल्फा जो आपका होता है ना ये जीरो डिग्री से दो डिग्री तक वेरी करता है। बी होता है मॉड बी एंगल बीटा, ये मॉड बी जो होता है ये अप्रोक्सीमेटली मॉड जेड ही होता है, और वहीं ये जो बीटा होता है ये आपका 60 डिग्री से 90 डिग्री तक जाता है, just like impedance angle. C को लिखते हैं मॉड सी एंगल गामा, ये मॉड सी अप्रोक्सीमेटली एडमिटेंस के बराबर आता है और गामा अप्रोक्सीमेटली कैपेसिटर के कारण 90 डिग्री आता है। इसके बाद डी जो होता है वो यूजुअली ए के बराबर होता है ड्यू टू सिमेट्री, एल्स आप डी को ऐसे भी लिख सकते हो मॉड डी एंगल डेल्टा। जब हम पावर की इक्वेशन डिराइव करेंगे ना तब ये यूज होंगे ए बी सी डी के कॉम्प्लेक्स मतलब वैल्यूज। एडमिटेंस बाय टू नहीं आएगी, टी में बाय टू क्यों आएगी भाई, टी में बाय टू क्यों, अच्छा यहां पे नहीं आएगी ऐसा बोल रहे हो, अच्छा रुक जाओ, सही बोल रहे हो फिर तो ठीक है, मुझे लगा ये बोल रहे हो कि मेरे से पूछ रहे हो कि नहीं आएगी क्या, चलो ठीक है। अब जरा ये क्वेश्चन देखना फटाफट, आ, या फिर ये वाला अभी स्किप कर दो, ये मैं लेटर कराऊंगा, ये वेव के ऊपर बेस्ड है, अभी मैंने पूरा आपको ना वेव वाला पार्ट पढ़ाया नहीं है, वो लॉस लाइन लॉसलेस में होगा। आ, हाँ ये वाला देखो, for a 400 kilometre long transmission line series impedance is 0 plus J five ohm per kilometre, shunt admittance 0 plus J five micro ohm per kilometre, series impedance of equivalent pi circuit. अब इक्विवेलेंट पाई के बेटा पैरामीटर क्या थे, देखो ये थे ना, देखो ऐसा क्वेश्चन बनता है, ये gate का ही सवाल है, ठीक है।
अब आपके जो अप्रोक्सीमेट एबीसीडी पैरामीटर हैं लॉन्ग लाइन के, अप्रोक्सीमेट क्या है देखो आपके ये है ना, आप चाहो तो यहां से कर लो, यही तो अप्रोक्सीमेट है। अगर आप एग्जैक्ट नहीं यूज करना चाहते यू कैन यूज दिस। अब सीरीज इंपिडेंस जेड डैश होती है ना आपकी, जेड डैश होती है तो आप कंपेयर कर लो, बट यहां पे ध्यान रहे लम्प्ड पैरामीटर लेने हैं, तो J point five into length, length कितनी है 400, तो ये हो गया 200, 1 प्लस जे 5 इंटू 400, और ये माइक्रो में है into J point five into चार सौ बाय सिक्स। अब देखना जरा ये कितना आ रहा है, five into four hundred into point five into four hundred, point four आ जाएगा, point four by six into two hundred, one eighty six point six six. Magnitude पूछ रहा है तो आप 186 दे दो। समझ में आया? ऐसे आप अप्रोक्सीमेट का यूज कर सकते हो। वैसे तो ये लॉसलेस लाइन थी, इसका एक और तरीका हो सकता था, बट अभी मैं आपको लॉसलेस पढ़ाया नहीं हूं, ठीक है। तो बेटा देखो, मैंने जैसा आपको बताया, एनालॉग कब स्टार्ट करोगे? एनालॉग तो करा चुका, एनालॉग क्यों स्टार्ट करूंगा बेटा? वो तो मैं अभी तो ऑफलाइन कैलकुलेटर से कर रहा हूं, मैं थोड़ी ना gate के कैलकुलेटर से कर रहा हूं, ठीक है। चलो तो देखो, मैंने आप लोगों के लिए जो है मशीन्स का स्टैंड अलोन कोर्स लॉन्च कर दिया है, जिसमें आपको मशीन के सारे वीडियोस मिल रहे हैं, इसके अंदर आपको डीपीपीज मिल रहे हैं, इसके अंदर आपको टेस्ट मिल रहे हैं। तो ये जस्ट 1499 का है for first 300 subscriber. Power electronics का बेटा संकल्प सीरीज करा तो दिया, वहां से कर लो। और देखो प्लस एंड आइकॉनिक पे आपको 30% प्राइस डिस्काउंट मिल रहा है बेटा। तो इस समय पे अगर आप अनअकैडमी ज्वाइन करते हो using code Ankit ESE, twenty first of December से हमारा नया बैच स्टार्ट हो रहा है फॉर gate 24-25, तो आप मिनिमम प्राइस के अंदर ज्वाइन कर सकते हो। और मेरी गाइडेंस के लिए कोड मत भूलना अंकित ESE। और आईआरएमएस की तैयारी करनी है then you can save up to 39%। यहां पे आपको अंकित ESE कोड लगाना है बेटा कॉम्बो के लिए। और यहां पे आपको क्या मिल रहा है ना, जीएस वाला पार्ट पूरा कराया जा रहा है प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए इलेक्ट्रिकल वाला पार्ट पूरा कराया जाएगा, और साथ साथ बेटा मेंस के लिए आंसर राइटिंग कराई जाएगी। मनोहर मेरे भाई, अगर वेव प्रोपोगेशन डिटेल में पढ़ना है तो प्लीज आप कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स देखिए, जितना अभी gate में आ सकता है, जिससे सवाल पूछा जा सकता है, उतना मैं कराऊंगा। अननेसेसरी अगर डिटेलिंग करूंगा तो फिर उससे बढ़िया आप कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स कभी भी खोल के देख लो।
ठीक है। और देखो यार इस संडे कॉम्बैट हो रहा है, सॉरी कॉम्बैट कह रहा हूं, AIMT हो रहा है। ये मॉक टेस्ट है जो कि gate के इंटरफेस पे होगा। और इस बार हमने क्या किया है, आपके लिए स्कॉलरशिप भी रख दिया है। जो बच्चे अच्छा परफॉर्म करते हैं उन्हें स्कॉलरशिप मिलेगा अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे। तो they can join Unacademy for the last 2 months और वहां पे आप लोग रिवीजन कर सकते हो, टेस्ट दे सकते हो और मेरा रैंक इंप्रूवमेंट बैच भी आप देख सकते हो। और ये मेरी स्पेशल क्लासेस का लिंक है, यहाँ ढेर सारा प्रैक्टिस मटेरियल है। अब देखो अगर अनअकैडमी ज्वाइन करते हो, you have 2 options, plus and iconic. दोनों में ही ना आपको टॉप टीचर्स मिल रहे हैं, ऐप पे पूरा स्टडी मटेरियल मिल रहा है, टेस्ट सीरीज आपको मिल रही है। लेकिन आइकॉनिक में एक्स्ट्रा क्या है, नए क्वेश्चन में डाउट आता है तो वीडियो सोल्यूशन, प्रिंटेड नोट्स घर पे भेजे जाते हैं, वन टू वन गाइडेंस मिलता है, स्ट्रैटेजी और स्टडी प्लान होता है, और ओपन हाउस सेशन में you can interact via audio. Prateek बेटा आप एक बार कमेंट लिख देते हो तो छोड़ दिया करो ना, बार बार क्यों लिखते हो। और आपके लिए बेटा देखो हमने 4 महीने का टेस्ट सीरीज भी लॉन्च कर दिया है, तो आप इस टेस्ट सीरीज में 70 से अधिक टेस्ट दे सकते हो, जिसमें part test, subject test, multi subject test, mock test है। इसमें भी अगर अंकित ESE लगाओगे you will get a further 10% discount. और आप देखो अगर अनअकैडमी ऐप पे जाते हो बेटा तो वहां पे जाकर के आपको प्लान चूज करना है, ड्यूरेशन डिसाइड करनी है, and then you just have to use the code Ankit ESE। और यहां पे आप एक चीज देखिए भाई, अगर आप रिजल्ट देखोगे gate 22 में टॉप 10 में हमारे 6 रैंकर्स थे, 24, 25 में आप भी इनमें से एक हो सकते हो अगर आप अनअकैडमी का हिस्सा बनते हो अंडर माय गाइडेंस। बेटा आपस में डिस्कस कर लिया करो ना सुसोवन स्टूडेंट्स के साथ। और देखो अगर आपको फाइनेंशियल इशू है तो ईएमआई के लिए जाओ, कोई इंटरेस्ट नहीं देना है। यहाँ ईएमआई 2 घंटे में अप्रूव होती है, सिर्फ पैन कार्ड आधार कार्ड लगता है, and you can repay it in a flexible amount of time. अब देखो दिसंबर 21 से हम 2024 के लिए उड़ान बैच स्टार्ट कर रहे हैं नेटवर्क से, which is the foundation stone of electrical engineering, और बुनियाद बैच 2025 के लिए उसमें भी नेटवर्क से, मिशन आईआरएमएस भी नेटवर्क से ही स्टार्ट होगा 21 दिसंबर से। लेकिन आईआरएमएस का जो जीएस वाला पार्ट है बेटा वो 18 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है यूपीएससी वाले सब्सक्रिप्शन में। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहां पे मैं आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा तो आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और साथ साथ बेटा आपके लिए कम्युनिटी फीचर है अनअकैडमी ऐप पे, जहां मेरे आपको एनालॉग और कंट्रोल के नोट्स मिल जाएंगे। ऐप के होम पेज पे जाइए, कम्युनिटी में डिस्कवर पे, वहां पे आपको मैं मिल जाऊंगा मेरे सारे PDF. So thank you everyone, thanks a lot बच्चों। अब हम लोग कल मिलेंगे, कल तो नहीं, मे बी परसों मिलेंगे, अगर कल मैं क्लास ले पाया तो I will inform you guys, वैसे मोस्ट प्रोबेबली परसों मिलेंगे। और आज शाम को 4 बजे हम लोग मिलेंगे मेजरमेंट के मैराथन के लिए। Let's crack.